जी बिसमिल्ला रह्मारहीम सबसे पहले तो मैं शुक्रियादा करना चाहूँगा हिसनला यारी साब का कि उनों ने मुझलब इसका काबिल समझा और उनकी तरफ से उनकी टीम ने राप्ता किया चोदरी उस्मान गानी साब ने आप ने भी राप्ता किया माशाला से तारिक मुझा कि कोई भी जानते बूचते चाहनुम मैं नहीं जाना चाहता फहम की गलती लग सकती है अंडर्स्टैंडिंग की गलती होती है मतलब किसी को समझी गलत आये तो अब यह है कि हमें अपने मद्द मुकाबिल को फरीक मुखालिफ को पुना दुश्मन और अदुद अगरा है पकी फैम की गलती लग जाती है बहुत सरी जगों पर हैले तश्यों के बहुत सब मकातब फिकर को लगी इस नाश्रिया के नजदी जो इमाम कर के काई थे वो कहते हैं जिए उनको भी गलती लगी किसी मुटएन इमाम की काई में तो गलती मतलब जानते बूचते भी हो जाती है तो उसका मार्जन जायों देना चाहिए और किसी को बिश्मन अदूब नहीं समझना चाहिए बूसरी बात जो मैं आर्ज करूंगा पहले भी हमारी एक डिबेट हुई थी तो उसमें मुझे ये मसला पेश आया था वो इरान के बड़े आलिव थे किया था कि ह हम आहिल अदीस मक्तब फिकर से हैं और आहल अदीस मक्तब फिकर में वो tकलीद वगरा की काहिव नहीं है मतलब फलाँ अमाम ने ये लिका फलाँ ने ये लिका उनकी किताब ने ये है तो वो कहते हैं भई बात यह है कि हमारी नज्दीक बेसिक सोर्स तो ही है किताब नल्ला और सुनत रसूल सदूर यह न शही अदीश तो बाकि किसी ने क्या लिख़ है वो खुद उसका जवाब दे है एक बात मैंने नहीं लिखी, मैंने नहीं की मैंने तीस कताबें लिखी हैं, मेरी एकदार वीडियो मुझूद है जो मैंने कहा है, जो मैंने लिख़ है, मैं उसका responsible हूँ मैं उसका जिम्मादार हूँ जो मैंने नहीं का जो मैंने नहीं लिखा मैं उस पर कमेंट भी क्यों करो उस पर अपना वकत भी क्यों जहा करो कि किसी ने क्या कहा है क्या लिखा है तो इपली मैं बस ये एक आप कहने के जिए गुजारिश करना चाहूंगा कि जब भी हम कोई बात करें तो हम कुरान से बात करें सबसे पहले वो हमारे नज़्दीक मुश्तरक है हम दोनों के नज़्दी और फिर उसके बात यह है कि आहदीस में बाहरे लिए अखिलाफ है ठीक है यह बात ठीक है तो मैं अपनी आहदीस के मसादर से गुफ्तगू नहीं करूँगा बिल्कुल भी नहीं करूँगा इमामत के मौदू पे मैं आज दो मसादर के हवाले से जितने भी गुफ्तगू अपनी सामने रखूँगा एक तो कुरान क्यूंकि हमारे जो फरीक मुशालिफ हैं उसको एक मसादर दीम मानते हैं और जो दूसरा शिया जो मसादर अहदीस हैं उन से इमामत के हवाले से गुफ्तगू करूँगा यानि या मेरे नजदीक जो मसादर होगा या जो दलील होगी वो ही है जो फरीक मुखालिफ के नजदीक दलील है बस मैं भी ये चाहूँगा कि हम अगर इसी तक महदूद रहें तो इन्शालला से बात करने में असानी रहेगी ज़गा कुए बिस्मिल्लाह रर्हमान रर्हीम अल्हम्दुलिल्लाह रब्लामीन मुथर्म नाजरीन आच्छे इस गुफटगू में नजरिये इमामत पर और मनसूस मिन अल्लाह होने पर हम गुफटगू करना चाहेंगे और यह हमें बहुत अजीब लगता है और हमारे लिए इतजाद हल नहीं होता एक तरफ से हमारे बरादरान इस बात के गाइलें कि दीन कामल है और इस बात को भी मानते हैं कि इस दीन के एक बहुत ही एहम बात मसले खिलाफत रर्हुल्लाह रल्यु वाल्यूस लिए और ग्यादत अम्मत है और इसके बावजूद कहते हैं कि इस पर नस नहीं है इस पर रसूललाह रल्यूस का कोई बयान नहीं है अल्लाह कभी कोई बयान नहीं है और पर यही अजराद ऐसे लोगों के इमामत के गाइल हैं जिन्होंने कावई को जलाया और उसकी ताएट को उसकी ताएट को रसुल अल्लाई स्वे के हुकम से वाजिब मानते हैं हमें बहुत अजीब लगता है हमारे जो बरादरान है इसलाम में के वो हालां के दूसरी तरह ये इनके किताबे बरी पड़ी हैं अहल बेत ताहरीन अल्याएट के उसकी नसूसे, अमामत से हदीस सखलाईन है हदीस विलाएट यलियान वल्यू कुल मुमने मिन बाधि अल्यून अल्यूसें के नफसी वान्फसना वान्फसकं अन्तमिनी बिमनजलते हारुन मिन मुसा अगर यहीर मन अता अलियन अलियस्सलाम फगद अता अनी वमन असाहु फगद आसानी यही अधादीस यही बाते हैं अगर अबु बखर अमर के लिए होती हैं यह दिन राध इसका गिंगाते हैं कि देखें यह इनके खिलाफत मनसूस है इनके अपने खुलफा पर को इनके इमामत पर कोई नस नहीं है और इनके इमाम बने किसी को इमाम कैसे बनता है उसका भी कोई नस नहीं है और इसके बावजूद कहते है अल्याओ मैं अक्मलतु लकुम दिया हमारा दीन कामल है और रसूलला अल्ही अधिय们 जिना हज़ प्राश का back कि अमेरे में बार बार काईता कि मैं आयातस यह बयान करता हूँ ताकि तुम्हारी हिदायत ताकि Хज़त तमाम हूँ और जो सबसे एहम बात हूँ तो बयान किया ही नहीं है मेरे मुहतरम नाजरीन हमारा अकीदा यह है कि रसूल अल्लाह के बाद उन्ही जैसा उन्ही के सिफात का हामिल ही उनका जान शीन बन सकता है यह बहुत वाज़े बात है यह किबला आज हमें बताएंगे इंशालला तबारा को वातरा कि वो खुलाफा जो अपने महारिं से जिना करते थे वो खुलाफा जो अपने बाईयों के साथ दिवाराद करते थे मैं clients किताब उनसे दिखाऊँ गा कि वो कैसे वारे खलीफा रसूल ﷺ कहते है खिलाफ़त से कोई बरा मकाम है इसलाम में उसका नबुवत से कोई बड़ा मकाम ही नहीं उसका जानेशीन को कहते है खलीफा मेरा टाइम खत्तम है अभी इंशालला कुफटगो होगी है तो हम यह कह रहे थे कि कुरान में जो इमामत का नक्ता नजर है और जो शिया कुतब मसादिर में हमें शुरू के आइमा के अदवार में नजर आता है तो वो हमें लगता है कि सेम है और हमें यह भी लगता है कि वो जो अहल सुन्नत में एक खिलाफत का नक्ता नजर है उससे करीब-करीब है लेकिन जो इमामत का नुक्ता नजर आजकल एहले तश्यों में पाया जाता है तो हमें ये लगता है कि ये बात के अद्वार में डिवेलप हो मतलब हमारा थीसिज ये है अब हम इसको कुरान से समझने की कोशिश करेंगे और शीया कोतब मसादिर से कुरान में जो इमामत का नुक्ता नजर हमें मिलता है एक तो यह है कि हमारे सामने सुरा अल-बकरा है सुरा अल-बकरा में आयत नमर वन ट्वेंटिफॉर जिसमें ये बात पही गई हधरत अबराहीम अल-एसलाम से कि आपकी उलाद को जो हम इमामत अता करेंगे तो लेकिन आपकी उलाद में से जो जालिम होंगे तो उनको इमामत का उहदा नहीं पहुंचेगा इसके बाद दूसरी चीज़ जो हमें नज़र आती है यानि एक बात हमें यहां से यह मालूम हुई कि उलाद इबराहीम के साथ इमामत का मौमला जारी किया गया दूसरा हमारे सामने सूरह अस-ससजदा है इसकी आयत नमबर 24, 23 भी और 24 भी 23 में बनी इसराहील का तसकरा है वजा ल्लाद बनी इसराहील यानि किताब का दिक्र था फिर कहा गया वजाला मिनहुम आइमा कि बनी इसराहील में हमने जो है वो इमाम बनाए यहदूना बि अमरिना लमा सॅबरू तो गुएा कि बनी इसरा !!! में पी इमामत जो है वो ज्यारी थी मतलब सबसे पहले तो हम खुत कुरान से समझें ना कि कुरान का इमामत का कांसेप्ट किया तो बनी इसरां कि इसराहिल में वो इमामत रख दी remained, उसके बाद हजिरत इलूत का है फिर लुप इब अवलाद में याकूब का तसक्रेव इसके बाद आगे, जब हम चलते हैं, वजह अल्लाहुमों आइम्मा. यह आयात बहुत आहम हैं, …कि जो जुरियत इब्राहीम का तसक्रा किया गया, उसमें भी बनी इसराइल का और उसमें भी आइमा के नाम लेके कहा गया वजालनाहुम आइमा के हमने उनका इस्वारी अंबिया के नाम लेके कहा गया कि हमने उनको जह वो इमाम बनाया गोया यह जो इमामत का वादा था उलादी इबराहीम से या बनी इसराइल के साथ तो अल्लह खुद ही वाज़ कर दिया सूर अंबिया की आयत नमर 73 में कि ये अंबिया के साथ बादा था वजालनाहुम आइम्र इसके बाद जब हम आगे चलते हैं एक बाद तो यहां से ये कलियर हो गई कि नभी जो है और इसी तरह से रसूल वो इमाम होता है पुरान की नज़र इमामत क्या है इमामत जो है वो लगी तरफ से है यानि किसे हम यह कह रहे हैं कि मनसूस मिन ल्ला इमामट सब्लहम इले मुरसल इले मासूम मुखतर रजबता ठीक है ये जो इमामत की ज्तनी खibenी खूस quests या ये ही इमामत है ये जो इमामत है जिस्लम किक मैं हैं हैं ये friend ताला ने नबी और रसूल के लिए साबित की है पकाइदा उनके नाम ले ले के उलाद इबराहिन में से हदरत इसा का अधरत इब और इसी तरह से हदरत याकूब का नाम ले के एक बात यह हो गए कि नबी जो है वो इमाम होता है इस माने में इसमें कोई शक्राफ भी नहीं है इमामत की जतनी सिफात आज एले तशेयो पजात करते हैं वो सब नबी के लिए साबित हैं और इस माने में नबी और हर रसूल के लिए हर दोर में इमामत को साबित करते हैं इसकी बात रूरां ये कहता है कि दो इमाम है, विसकिली दोएमाँ का तथकरा है, नभी और रसूल का और दूसरा किताब का। जो हमारे सामने अभी ये आइत है, ये है, आप कह लें कि सूरा अखकाफ. इसके आइत नमबर वो 12 है. इसमें ये बात कही गे, वर मिन कबलीी किताब मुसा अमाम अधुरह ksi pasti यानी गोरान से पहले जो है, मुसा अधुरान की जो किताब थी ये इमाम थी, और रह्मत भी थी अभी हम इसमें जो तरजमा भी दिखा रहें, वो शीया-ूलाका दिखा रहें मेरे ख्याल में वो तर्जमा कोई इतना मुख्तलफ ही नहीं है ये बाते तो वाजी है तो गोया के कुरान भी इमाम था और इसी तरह से हरत मुसा अलिएसलाम की जो किताब तौराद भी अपने वकत में इमाम थी अलिए तरह हर दोर में दो इमाम भेशते रही है जो के मासूम भी है जो मुक्तर अज़ता भी है जो हुझत खुदावन्दी भी है और मतलब जिनकी इताद भी फर्ज है जो मनसूस मिन अल्लावी इस मामले में तो गुरान बिलकुल वाज़ है यानि गुरान हम थोड़ा सा वजीफ भी इसको एक्स्प्लेइन करेंगे आगे चलें आप तो हमारे सामने यह सूरहूत की आयत है जिसमें दोनों इमामों को जमा कर दिया गया 17 आयत एक तो अल्लाव की तरफ से जो हो शक्स है जो बैयना की उपर खड़ा है नबी के दावे को स्कोर्ट कर रही होती है और नबी जो हो किताब को तो यह दो इमाम है जिनका तश्करा पुरान खुल के करता है और इनकी इताहत को भी फर्ज कराँ देता है यह सिर्फ आप देख लें कि वह आतियु अल्लाव आतियु रसूल ये आप अगर सिर्फ निकालने गुरान में तो ये मैंने अभी सामने अपने ये निकाला हुआ है तो इसमें आप देख लें कोई क्यारा के करीब आयात में ये फरेज इस्तिमाल हुआ आती अल्लाह आती अर्सूल आप जक्याद में अगर आपको आती निकालने तेख उसमेद में बाहा है उस माने में इमा मुराद लेता है तो उस처럼industrie मुराद होता है और जो है वो किताब होती है अमाम का माना है पेशवा पेशवा कभी सियासी होता है रहनुमा कभी सियासी होता है पुलिटिकल लीडर होता है और कभी वो अल्ला की तरफ से होता है मनसूस होता है तो जब गुरान ऐसे अमाम की बात करता है पेंच वा के माने में, जैसे खुरान मजीद ने इस माने में भी इसको इसको इस्तिमाल की है, यह हमारे सामने जो है, आप आप देख लेए, यह आयत है सुरह हिजर की 79, वा इन्नहुमा लभी इमाम इम्मुबी, दो बस्तियों का तथक्रा है और कहा कि वो एक शाहराए आम की जी देखी, यह एक रहनमा का काम करती है, ठीक है तो इस माने में भुरान ने इसको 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 किया, इसी तरह सें किया कि यहां कि आमें, दो बना है. कि वजह ले मुटकीन अइमामा, या, अलल्ह हमें मुटकीन का इमाम बना. अमूम माने में ये इमामत सबको शामिल है. मुटलब यहाँ पे हम यह नहीं कह सकते हैं कि बारा लोगों के लिए ही ये बात की गएं कि वो जो है वो ये बात करने क्रिए अल्रा हमें जो है हो Allah का इमामा का कौफर, आइमा कोफर से किताल करौ, इसी तरह फिर हम देखते हैं सूरह कसस में, आएत नमर फोर्टीवण में, वजालनाईquं आइमत यदून इलना, आइमा इनार की पड़ात जू है, वो यहाँ पी की गई है, इसी तरह सूरह कसस में, आइत नमर फाइफ में, वन्ना जालाहुम आइमा वन्ना जालाहुम अल्वारिसीन बनी इसराइल के लिए ये लफ़ाद इस्तिमाल हुआ खास और पे जब आले फिरौन ने उनको दबाया हुआ था कि अल्द आले ने कहा कि हम उनको इमाम बनाना चाहते थे तो यहां पर भी इमाम से मुराद किया है पुलिटिकल लीडर्शिप पुलिटिकल लीडर्शिप ये दर्वादा बन था पचाह इसके बाद हम आगे देखते हैं पुरान मजीद की आयात में मतलब हमें ऐसे बहुत से मुकामात मिलते हैं खुलासा ही है पुरान ने इमाम के लफज को दो माने में इस्तिमाल किया जब हम डिवाइन इमामेट की बात करते हैं अलुही इमामत की तो वहां पुरान बिलकुल वाज़ है उससे मुराद जो है वो अल्ला की किताब है बस ये दो इमाम आला ने छुड़ जो मुझे है इमामत आज भी मुझे है इमाम हमारे वी कोई है अल्ला की किताब है बस हमारे लिए काफी है नभी और रसुल चला गpat जो नभी और रसूल ने अपना इमाम मुकरर कर दिया जो जित-फ़दावंदी है, जो मुफ्तारद सुन्ताहा है, ठीक है? जिसकी इताथ मेरे लिए जरूरी है, मेरे लिए बाइंडिंग है, तो वो आल्लाग की किताब है, इसके बाद जो इमामत है, स के इंकार नहीं किया, वो आइमाकुफर की इस्तलाह भी है, आइमाइ नार बी है आइमा आ हुदा की इस्तला भी हमें कौरान में मिलती है लेकिन वहां पे हुईरान किस्मामरे में बिल्कुल बाद है कि जैसे आइमा कुफर है इसी तरह से आइमा आ इसकी क्षोज़ क्या है जैसे पुरान उनसे कोई अख्तिलाफ हो जाए तो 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 गोया कि पुलिटिकल लीडर्टी भी इताथ होगी लेकिन वो जो सियासी इमाम है उसकी इताथ अनकंडिशनल नहीं है वो इताथ कंडिशनल है उन दो इमामों के साथ यानि अल्ला की किताब के साथ और इसी तरह से जो है वो ल्ला का कांसेप्ट है ये जो दूसरे वाला के इमामत के हैं वो सियासी मानों में इमामत तो ये हमें शिया कुतो में मसादिर में भी नज़र आता है तो इंशालला हम इस पे नेक्स टर्ब में गुफ्टगू करें गे कि वहां इसी माने में जो आहिमाए अहल बैत है उन्होंने है वो इसको लफ़स को इस्तिमाल किया इमामत और वसीयत को जजा को मेरे मुथरम नाजरीन डाक्टर साहब ने कहा कि और आन के कुछ आयात पढ़ी है और इन्हों उन्होंने कहा है कि ये बिल्कुल शिय कांसेप्ट और रजरिय के मुआफिक है। उन्होंने कहा कि अर नभी इमाम होता है। मेरे मुथर्म नाजिरें कि खिद्मत में अर्ज ये है कि देखें। पुरान के इन आहायात को अगर आप पढ़ें हर आएद। जाले इमामत अल्ला कली नास इमाम मैं तुम्हें इमाम बनाता हूँ। आप कैसे कहते हैं नभूवत और इमामत बराबर हैं। जब खुद अल्ला ताला फरमाता है कि मुसा इबराहीम आले इसम के इम्तिहान लिए गए उसमें पास हो गए तो पिर उनको इमामत में लिए नभूवत के बाद उ कहा होगा उनको भी मिलेगा तो पता ये चला कि ये जब इबराहीम आले इसमात में मांगना है कि मेरे अलाद को भी इमामत मिलेगी या नहीं मिलेगी तो पता ये चला कि ये लोगों के इखियार की जब नभी के हाथ में नहीं है वो खुद किसी को इमाम नहीं बना सकता तो लोगों के हाथ में नहीं हो सकता पिर अल्ला ने कहा ला यनाल अहदी अमामत मेरा उहदा है जब आप इन आयात को पढ़ रहे हैं तो बेलकुल आप इन बातों को पूरी तरह पढ़ लिए ना कि अगर मानते हैं कि अमामत का जाल अल्ला की जानब सा है नभी हत्ता नभी के हाथ में नहीं है चाहे वो अबराहीम खलील क्यों नहीं हो और पर ये अहदा इलाही अहदा है तो ये और पर ये सब श्याकिले के मुआफिक है तो पर ये अमत को इख्यार नहीं है कि किसी को अमा बना दें और पर ये अमत के काम है ही नहीं जब ये अहद अल्ला का अहद है तो फिर और वो किसी को इमाम नहीं बना सकते कि जालो यक। मासुम की इमामत हमेशा के लिए बातिल कर दी और उसका कोई जवाद नहीं है और दूसरे आयात भी हो जो आपने पढ़ें और इसके बाद आपने कहा के सुरह मुबारक के ये हूद के आया नमर 17 अपने समझाए कि ये किताब मुसा इमामन ने ये शाहिद के लिए हाल है वे ये शाहिद के लिए हाल है वे बिल्कुल नभी स्लिए आपने के साथ है यतलूह. अलेतिल विल नभी ﷺ है. और ये रिवायात फरीकैं किस न techn Seiten के अमीर लमॉमिन लिए स्झारकव takrhiz तो आप ले जो आयात पूरी है। उआपके और हमारे नक्ट नजर को वाज़ है, अब हो तैया असले मसहाला पर मेरे महतरम नाजरीbus फ्रस अमाम, देखें मेरे महतरम नाजीन, हमारे मुखालिफ बाई, और बरादरान इस्लाम, जो हैं, इनका नजरिया मसले इमामें बिल्बदाहा वा बातल है, या ऐसा नहीं के मसले किन्फिउजन वाला है, पता ना चले, बिल्कुल बिल्बदाहा वाजिह बितलाना है, इतन आकिदाए इमामत तो खिलाफत जो अदम नस्ब मुटनिया इतना वाज़ बुटलान है कि बहुत सारी वुजुहाद के बिनापर कि इसमे कोई शक होई नहीं सकता किसी आकिल को मुलाइजा फर्माई ये किताब मिर्कात अलमफाती मुलाई अली गारी साब की जुज़ फादी आशरी हाँ पर सफ़ह नंबर एक सुबारा में खुद वो एतराफ करते हैं लो गील अन्हु इन्हु अराद अन्यक्तुब अल्खिलाफत अलमस्तमिर्टः खल्फ वफाती लिमन यस्तहिकुआ वाहिदा वाहिदा भाहिद ला खुरूजिल महदी वजहुर ईसाँ अलिए अलिए अगर हदीश करतास की बात हो रहे हैं लिए ने करें के नभी करीम स्यल्छा वाहिदा में बारा इमा के नाम लेकना चाहते थे जो उनके बाद अमम महदी अलिए खल्फ और जुर ईसात अएंगे उनके नाम यह बहुत अची बात होती बहुत अच्छी आप ऑगात थनुक्रा कि अगर नभी स्म्हान का नस्होता इमामत पर के अमाम कौन है ये बहुत ही अच्छी बात होती वाज़ा है वाज़ा है कि अदा नस अकल आद, शराण ये हिदायत नभी ये कतावे सही मसलिम चाब्दारूल फप्र मुलाइज़ा फर्माईए बाब ल kaufen िादीज़ाद को ठरुद्य यहां पर एक गुफटगू है खलीफई सानी और उनके बैटे जिनाब अब्दिल्ला अबने अमर के दर्मियां जब खलीफई सानी उनकी वफात हो रही है वो जखमी हो गए है और वो इस दुन्या से जाने लगए है तो उनके बैटे आए हैं मैंने सुना आपको किसी को खलीफ़ा नहीं बनाना चाते है तो उनके बैटे अब्दिल्ला अबने अमर अपने वालिद से इस तरह इस्तिलाल करते है हदीस नंबर 1823 मुस्लिम में अगर आप ही के पास एक चरवाहा हो आपके गदों का आपके उंटों का आपके दुम्बों का पिर वो उनको ही से हरा में चोड़के आपके पास आजाए आप खुद कहेंगे कि उस ने खिया गद्दारी किया उसने मेरी अमानत को जाय किया है वफरिए आयत ना से अशद लोगों की इमामत लोगों की खिलाफत लोगों की किया और तोसे बकरियों के के चरवाहा होने से यह तो ज्यादा हसास मसला है फवाफगहु काउली उसने मेरे बात से मुआफगत किया मेरे मुहतरम नाजरीन ये इतिराफ है कि अदम इस्तिखिलाफ अदम नस रसूल अल्लाई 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 अल्म दुन्या से जाएं किसी की अमामत पे तनसीज ना करें और ये भी ना बता है कि तुम किसी को अमाम बनाओ तुम मैं नी बताता है इस क्यों नी बताता ये भी न बताए ठीक है और पता भी है कि दुन्या से जाने वाले हैं और पता भी है कि इस उम्मत में इफ्तिराक आएगा इस उम्मत में और इसी मसले वे खिलाफत की वज़े से आएगा बताएं न ये कैसे हो सकता है नभी देखे एक चर्वाहा ये काम नहीं करता है आपके पाकिस्तान में मुक्तलिफ शहरों में रेड़ी पे सामान बेचने वाले लोग हैं वो अगर सबजी बेचते हैं अगर कई जाएंगे वो सबजी को इसी तरह चोड़ के नहीं जाएंगे कि मेरे मुहतラम नाजरी ये चीज़ जो ये हज़राद किसी रेड़ी वाले के लिए किसी आरब के चर्वाहा जो बव्बाल अला अकभाय है वो अपने पेरों पे पष्शाब करते थे वो इतने वحशी लोग थे उन के लिए ये केते ही कि वो भी नहीं करता इसा कवी ह काम ये एक मक्तब है हमारे पास मक्तब pequeño नस हम कहते है के रसूल अल्योमे अक्मनतु लिकुम दी देन कामल है रसूल ल्ला सल्लै ने सिर्फ ये मस्तवाद मकुरुफात बयाने रेखी है हलाल Cities रेखी questo हलाल हराम बयान किया है इनके तमाम अरकान बयान किया है और ये इनका कहना की cut पुलिटिकल मकाम है ये खुद इनसे पूछ लें कि खलीफा का मतलब क्या है खलीफा की मतलब है कलीफत ररसूल। बाश बाश उल्मा केते हैं क्लीफत उल्लाह लेकिन अक्सर नके कहते है خلیفت الرسول صلی اللہ علیہ وسلم अब मुझे बताएं رسالت से कोई बड़ा मकाम है दुन्या में उसका जानिशीन की बात हो रही है यह कहते हैं यह सर्फ पुलिटिकल नहीं है आपके खुलफां सर्फ पुलिटिकल खलीफे नहीं होते थे तो नभी नहीह सर्फ नही कोई उते हैं यह हमें बताएं कि एक मक्तब है मक्तब नस्व हम कहते हैं कि अगर वो दुन्या से जा रहे हैं जैसे उन्होंने दिन के सारे अहकाम बता दी है कर दियां हदीज निकिन ये ता हधीस सकलें परो एग मुतवातर है हदीस सकलें मुतवातर है इसम किसी को शक की नहीं कि पर पीगंबर नितारिकं फीकु महनी नखद्थन भी लन तदिलु बादी आबना ओ दो किताब ल्लाँ एत त आहले भी 15 हदी mantalya धिर्यूठे लियूजपी फो बादीन खिलादी खलाफते है इसक फीकिल मुअमिन किल MICHAEL रियूज़ कुल मुअमिन मुअमिन मिन बादीद रसूल ला इसल इन ने बिन्नस बतादिया है आप जो तो बाद पेगंबर से निसपत दे रहiau हैं हजराद कि पेगंबर ने किसी को यह टाइन नही किया बाद में अम्मत को उम्मत ने सोचा कि भाई हमने किसी को बनाना यह उखिता है वाई आह अखकम, अलला से ज्यादा आलिम कोई हो सकता है, पेगंभर तो अलला के वकील है, अलला के नुमाइंदे है, वो कैसे कि कभी हिकाम कर सकता है, बजा हमें तोजी इंड़ें, पेगंबर कैसे वो कभी हिक्ता है, जो एक चर्वाहा नहीं कर सकता है, अपने गड़ों एर بالعالمین, हमारा मजहब जो है, बिल्कुल उसकी हक्कानियत बहुत ही वाज़ है, ये हज़राइट, इनका मौकिफ, एक कुबह को निस्बत दे रहें आए ल्लाओर रसूल से, और ल्लाओर रसूल से कुबह को निस्बत देना, ये बातिल है और कुफर है, मेरे लाओर ले की अधुर्ण बात ये हैके जालना का लफ्त धो Azim ainar के लिए भी बियान किया, वजालना ओम्ड़्य मैं उधूना इलनाः, वे द्रालना आ को बी मुकर्ण आए नार को भी हमने है मुकरर किया मेरे खाल में इसको दलील ना बनाए आप कि इस तरह पर आमा इनार भी मन्सूस मिन अल्ला हो जाएंगे अगर इस किसम की नस चाहिए तो इसको हमें उसमें नहीं जाना चाहिए दूसरी बात इन्होंने की कि उहदा इमामत ज्या है वो अल्ला की तरफ से है हम तो मान रहे हैं कि ओदा इमामत अल्ला की तरफ से है हम सिर्फ आप से इस बारे में इख्तलाफ कर रहे हैं कि ओदा इमामत जो अल्ला की तरफ से है वो सिर्फ नभी को मिलता है या कौरान या किताब को मिलता है हम इसमें इख्तलाफ कर रहे हैं हम असल में ये बात कह रहे हैं तीसरा आपने कहा कि जी शाहिद और यहां वमिन कबली किताब मुसा इमामा वर रह्मा तो आपने इसमें ये बात कही है कि इसमें पीछे जह हो शाहिद के लिए ये हाल बन रहा है देखें, ये सिर्फ ये आयत नहीं है, बलकि ये आयत अगर आप देखें ना, सुरह अखकाफ, सुरह अखकाफ के भी मैं चमगा कि आप कोई तावील करें, वहां तो ये वो चुमला नहीं है जो आप कह रहे हैं, वमिन कबली किताब मुसा इमाम और रहमा, यहां से आयत शुर दाए हाल बन रहा है, वाथे तोर पे जो है, वो चमश इसलाम की किताब को इमाम कहागे है, और यहां बिनकिफें करस में प कर दीवोगत है, और इवांगे इनिह लागत्नों की इमामत मंसूज मिन इसलामदी मिन का धाम तर एक हम देखें हम जुर्द इना हम नहीं कर अबिराहिम आलियस्लाम की उलाद जिनको नबुवत दी गए। वो नबीयों को ही इमाम बनाया गया है। आमामध जो है, वो जो मनसूस मिन आलला है, वो सिर्फ अल्हा की किताब के लिए है, वो सिर्फ नभी और रसूल के लिए, बस. अचा, अब यह कहते हैं कि जी, आ, इन्हों ने कहा कि अकीद आमामध जा यह जो अहल सुन्थ का है, यह इसका पुतलान वादे है. मसले ये लिएखें बात ये है कि हमारा अगर अकीद color अइमामत उसका qualitative है तो हम तो यही बात कह रहें ना कि कतीनस क्या है अमामत क्या हैं इमामत की अकीदे की मतलब Quran में नबी का इमाम होना तो आ गिया वाजिर नम लेके आ गिया आरत अिबराहीम अमान थे, अरत इसाक, अरत याकूब अमान थे लेकिन मतायِयन शख्स की इंमात कैसे था फ़ाइन हो गई। कुरां से हमें नभी की इंमात की इंमात की इंमात तो था था हुगई। बनाया है ठीक है अब ये जो हदीस सक अलाएन है उसमें भी क्या है मतलब आपने खुद अलफाज पढ़े हैं कि इतरती मतलब आ अल्ला के रसुल सब्सक्राइब की अलाद तो बहुत ज़्यादा थी सब भी इमामत के दावे किये इमाम जाफर सादिक अलेरहमा के चार बेटो ने इमामत के दावे कर दिये मतलब मतायन दोर पे इमाम कौन था ठीक है तो इमामत के दावे जो है वो सिरफ बारा लोगों ने तो नहीं किये इतरती फातिमा अले इससलाद वस्सलाम में से हैं बहुत लोगों ने दावे किये ना जिस तरह से लोगों ने नबुवत की भी तो ने जूटे दावे की है, अब वो मतायर नस हमारे पास कौन सी है, मुसाहिमा कदाब के बारे में तो हम कहते हैं, हम यह कहेंगे, कहां कुरान में उसकी नबुद, आला कि रसलम का नाम आ गया मुहमद ररसूला, अभे एक नस मेरे पास आगी, मैं आप रसलम की नबुद को मानता हूं मुसालमा कदाप की या गुलामत का दियानी की नभूवत को नहीं मानता यू कोई सरी नस नहीं है तो इसी तरह से वो आइमा जो आप से सल्म की इतरत में से थे तो उनके नाम हमें कहां पुरान में मिलते हैं या उनके नाम, या उन बारह के Fam हमे कहां वो कि इसी कति नस्ड केंदर मिलती है। तो यह असल में बात है लुए ने मेरे खाल में एक ज्याति हो जाएगा और वे जो नवी हिसमें वो कोई इंकार नहीं कर रहे हैं उसकी मनसूस में आल्ला होने का भी जो हम मान रहे हैं अच्छा अब ये बात है कि क्या आल्ला के रसूल से सलम इसको छोड़ के चले गया किसी की इमामत पे तनसीस नहीं की देखे हम तो ये नहीं कह रहे हैं कि आप सलम ने किसी की इमामत पे तनसीस न करें जिसको आवसिपोल्य सिलख समय हमारे लिए लिए छोड़के गहे हैं तो आवसिपोल्य सलय में पर को बात एकि छी थी सियासी जी में आपकी नयावत जारी रहता है पुलफाय राशिदीन हुआ से उसमें विए कोई नाइब् नहीं होता मैं है उसमें जो है वो आहिल एहल एहल इबैत भी हो सकते हैं अगर यह बात की जाए तो ठीक है. खुलफाए राशिदीन भी इस माने में खुलफाथी कि आपस सेसी जिंद्घी में आपकी नेवत का फरीद सार इंजाम दे रहे थे इस मानुमें अगर अहल बैत ये समझते थे वो ज्यादा हखदार थे कि आप स्थल्म की सियसी तोर पे नयाबत करते तो ये बत हमें रवायतों में नजर आती है कि अफ़त अले रजियाला आनों हो ये बात समझते थे कि वो ज्यादा हखदार है इस चीज़ के कि ये जो खिलाफत है, अमरे खिलाफत, जो एल सुन्नत के रजदी खिलाफत का कंसेप्ट है, ये उनको दी जाए। इसी तरह से हदीस सकलाइन के बारे में आपने कहा कि मतवातित, देखें बात ये है कि घदीर खुम में भी जो नस्प पेश की जाती है, हदीस सकलाइन, जित खिलाफ नहीं है, अगर फिर सबसे बड़ा स्वाल ये पैदा होता है, कि अगर ऐसी नसूस मुझूद थी, तो खुद एहल बैत में ये अखिलाफ क्यों पैदा हो गया, उलादे हसन ने क्यों इखिलाफ किया, उलादे हुसें से, रजी लानुमा, इमामत के मसले में, मुझ कि सबसे पहले हजरत अब्दुल्लाइबास रजी लानुम, उन्हों ने हजरत अली रजी लानुम की इमामत का इंकार कर दिया, ये जो रवायत मेरे सामने है, अश्याफी तर्जमा है, पेज नमर 134 पे, तो उसमें ये बात है कि बारा आइमा, बारा आइमा की इमामत जो हो अब्दुलाइबास रजी लानुम के सामने पेश की और उन्हों ने इनकार कर दी और उन्होंने का कि जी मैं तो इसको नहीं सभी समझता, ठीक है, और इस पे इमाम मुहमद अलबाकिर ने ये कहा था, अलई रह्मा के फुरिष्टे ने पर मार के इबन अब्दुलाइबास अब जबाने खिर्धक की अमालिए ये को बिस्ट को फुर्पाइबाइ है, अब मसाला ये कि आब्स ने तुतुमा ऊचे थे ना थे ना, पो क्या मसला हो गया तो प्रत्रा सम्झी नहीं बाइध अप्लाफ प्रहिं हरत अपने अपनेगाञे आप अपनेगा बाइध अपनेगेs 7 कि में लड़ते रहे पीड़े ये रवायते हमें मिलती है उसले काफी में पेज नमर 309 पे अशाफी जो इसका तरजमा है कि उन्होंने जो हड़ाद अली रजियलानों के लिए जंगे लड़ते रहे, महबत रखते थे, महबत का इज़ार करते थे तो वो कह रहे थे कि धी हाकमाईन के मसले में आप उन्हें जलालत का पोल इफ्तियार किया है, हरद अली रजियलानों को कह रहे थे और हम आपकी हिदायत को बहुत ज़्यदा महबूब रखते हैं, तो यह वो इसमत के काईल नीचे इसी तरह मुहमद बिन हनफिया अली रह्मा, उन्होंने हरद जैनलाबीदी मिएं की इमामत का इंकार defining किया, पेज Rights YES बिन हनफिया ने जो अरद अली रजियलानों के चोटे बेटे थे, फात्मी नहीं झाली लेकर बाल ये बाहर नीजम दूसरे आख थी, उन्होंने उन्होंने का था कि हरद अली, हरद हसन और हरद हुसाइन, यहां तक तो मामला ठीक है। लेकिन इसके बात इमामत जो है, उसके बारे में कोई वसीयत नहीं है हमारे पास। और यह अमर वसीयत मेरे से मुतालिक हो गया। और अब आप इस मामले में मुझसे जगड़ा न करें। तो चचा बतीजे की जो तलख कलामी हुई है इस मामले में वो हमें उसूले काफी में मिलती है। इमामजयन अलाबदीन अलाई रह्मान ने चचचा को डराया कि अल्मार कर तक्वा इक्तियार करो। और वो अपने बतीजे को डराते रहें कि बही अल्लाई से डर जाओ इमामत जो है वो तीन तक है उसके बाद जो है वो मेरा हक है। और चारए को इसके बाद तिरह हम आते हैं चोते नमर पे कि अब्दुल्ल्लाई बिन हसं यानि ये जो अलादे हसं में से हैं इनों ने क्या किया इमामत का दावा किया। रिदे टाइम हुँ हे टाइम फिस पार अचाए अच्छा को मिटनने गाए घानें हए हैंशे क्राइम तो workflow में 10 मिने तायम होगा उपर हिए। क्योंकि मुझे याद निया है, मैंने देर से लगा, मैंने देर से लगा था, टाइमर मैं बूल गया तश्रूर में लगाना, मुहतरम नाजरीन, हमने इन से वाज़े सवाल किया, आदम इस्तिखलाफ, आदम नस अलिल इमामा, आदम इल बयान, ये बहुत ही कभी है, एक चरव अपने गद्वों को, अपने बक्रियों के साथ अगर वो काम करे, जो आप प्एगंबर से निस्बत देते हो, लोग कहेंगे कि ये चरवा है, इसने गद्दारी किया, इसने खियानत किया, और उसी को आप अप अल्लाह और रसूल से निस्पत देते हो, इस शख्स ने मेरी बात मांली है क्योंके जे जवाब इनोंगे दिया, क्या फर्माते हैं कीते हैं, पिगंबर ने कुराण को बना है, आपे को रख दे, कुराण, बेक को बना हैं, अब को ने करेगा बना है। आपको कुरान करेगा, वो कर सकता है है भूई कुरान? ये जो कहता है, हमारे इमाम, कुराने किस मुसल्मान का गोल है है? क्यों आपने अबुवक ने खिलाफत के अदा किया कियों उसके साथ लोगों ने बैया किया देता ना कुरान तो है ना पेगंबर ना कुरान को बनाया है तो किसी खलीफे के किया जरूरत है उसके बाद उसने अमर को बनाया है किसे नहीं नहीं का भाई पैगंबर नहीं तो कुरान को बनाया है हम जिस इमाम की बात कर रहे हैं वो शख्स की बात कर रहे है कि रसूल सलल्ला अलेशलम के बाद एक काईद होना चाहिए अगर वो काईद नस्ब नहीं करता न वो ख्यानत है आपने हमारी बात हमान लिया कि पैगंबर ने किसी हो और आपके बास कोई चाहरा ही नहीं है कहते है और प्रौान आपका पैगंबर ने है और प्रौान का नहीं आपका नाजर्या गुरान के मतलक भी बातल है क्योंके रसूल सललालालब। जब दुन्या से कहा है और जम्हा ही नहीं था अब्धुल्लाइ जब अबने थाइख खुद कहता है कि मेरे लिए पहाडी उठाने से ज्यादा एक पहाडी को मैं हमल करूं से ज्यादा मेरे मुश्किल था किसी कई पत्तर पो लेका है, किसी पत्ते पो लेका है किसी कई पास दो, मैंने किस instruct मुश्किल से जम्हा किए तो वो जब हवाला दे रहे हैं, वो भी किसी के पास नहीं था वो भी मुताफ्रक पड़ा था अच्छा तो अर्थ या है कि इनके पास सवाल, जवाब कोई नहीँ है मेरे भाइ ये जो आप एमामत का नाम देते हैं सियासी क्यादत माम तो नहीं कРИते हैं कि ये सियासी क्यादत है क्यूंकि आपके खुलफाじゃ शियासी काईद sheriff हमारे दिन से कोई धनी अमाम ने ये एक शराई और रिलिजियस और रूहानी मकाम है इस पर किस को ताइन किया है आप करते हैं किसी को ताइन नहीं ये हमारी बात की ताइन है ना कि आपका अकिदा मसले इमामत में सर्फ कुरान को चोड़ दिया है वो भी पत्तरों पे मतफर्लक था पत्ते पे पत्तर पे कजूर के द्रख पे हड़ी वगरे पे लिकाता यानि आपका हमारी बात अलहां ताइद कर दिया आपने कि आपका अकिदा इतना वाज़ बत्लान है कि कोई आकिल शख्स इसका काईल हो यह नहीं सकता ठीक है ना किसी शख्स के बात क्यों ताइद किया है हमारी बात यह ना अगर यह आपका नजर आहे तो यह ख्यानत heiß पिर मेरे मुहतरफ नाजिर पिर ना सिर्फ आकल के खिलाफ ए और कुरान की भी खिलाफ ए क्योंकि जब अल्ला ताला ने कह दे अल्याउम अक्मलतु लगुम दीनकुम वाथ्मम्तु आलेकुम नाइकुम नामती वरदीतु लगुम अलइस्लाफ। दीन कामल है علامہ صاحب हमें बताएं ये कैसा दीन कामल है कि पेगंबर ने तो इतना बड़ा और सबसे जो उनके बाद बड़ा उहदा है उसके मतलग उसके कुछ बयानी कुछ भी नहीं है ननस कुछ बयान, सर्फ गुरान चोड़के चलेगा हैं भी उसके भी कोई हदीथ नहीं है कि मैं तो सर्फ गुरान को चोड़के जा रहा हूँ और किसी दूसरे को इमाम नहीं बना रहा हूँ वो भी नहीं है, वो तो आपने पटे इश्टहाद से बना दिया ना वो आदीथ तो पूरा पुरा पुरे ना अरता तकाबस तरह की बाते करें जो अवाम के लिए भी कभी हैं वो भाई जब अल्ला ताला ने अज़रत आदम अले इसलाम को खलीफा बनाया इनी जाइलन फिल अर्द खलीफा वो जब अबराहीम को बनाया जब इसहाक याकूब को बनाया इनको नस के साथ बनाया ये जाल और है और आएमा इलन नार का वाली जाल और है आएमा इलन नार वाली जाल नस के साथ नहीं है जो इमाम हिदायत होता है वो नस के साथ अल्लह के होकम से बनता है और जो जालना हम आइमता यदूना इलन नार याने हमने उनकों दुन्या में जिन्दगी दिया है पावर दिया है और उन्होंने नार का रास्ते अख्तियार किया है और लोगों को जहन्नम की तरफ उन्होंने खेंच लिया है वो जाल और है ये जाल और है इमाम गुदा की और इमाम हिदायत क到 जो जाल heute है वो नस के साथ होता है और वो इसमत के साथ होता है और वो एक इलाही ओहदा है आप ने उनका बिल्ग उसका जवाब भी नहीं दिया सिर्फ इतना कहा कि आप बिल्कुल इंकार नहीं कर सकते कि जितने आएमे हुदा कुरान में अल्लह ने बनाएं वो सब नसके साथ बनाएं अच्छा आप किछते हैं कि अधीस सकलें तो मुबहम है पते ही नहीं किसे मुराद कौन है इतरत तो बहुत जादा है सादाद दुन्या में अतने जादे हैं ये इन मुसे इमाम कोन है क्यों कि अक्तिदबर निकरता है अल्लामा साथ जब ये अधीस नाजल हुई है सादाद दुन्या ने बहुत नहीं थै रत बहुत नहीं थै रसूल ऐस नहित आस। नहीं है जालाएं साधर हुई है ना उस माहोल में अगर जाए ना पीगंबर ने ये बात अभी तो नहीं किये ना पीगंबर ने ये बात सनग साथ ही ये सनग आठ ही जी सन भीड़, सनगे दस ही जी जी को किये हदी स जखलाएं उस व्सकत अतरत पूरे अतरत में खिलाफत का उमिदवार कोई नी था स्वाई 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 स्व यह सبحानल्लाइ नुसूस ताहो ए यह नस तो मान गए ना जब आप अधिश सेकले इन मान गए सुर्फ कहते हैं कि एतरथ से में पता नहीं चलता कि यह को ने बहुँ खुबी वाज़ है कि एतरथ से मुराद को ने इत्रत से मुराद पहली बात है कि अबुबकर अमर के खिलाफ़त बातल है पहली बात यह है कि शेखन के खिलाफ़त बातल है और आपका अकिदा बातल है कि अमामत बिन नस नहीं है या अकिदा भी बातल जब पिखंबर ने कहा दिया कि मेरे बात इत्बाह करो Quran wa rahlebae te tahirin alayhimu sallallahu wa sallam तो पर क्यों कहते हो कर नस्दमी यह imamate इसी को तो कहते है न जब अमान मिन अजलाला, गुम्राही से बचने का वाहित तरीका Quran wa इतरत की इत्बाह है तो परिगमर क्यों अब देखते है इतरत कोन है? उस वक्त इतरत कोन है? ये पिर असल मसाला कि ये इमामत नस्व के साथ है या नहीं है पिर ये मसाला तैह हो गया पिर आप नहीं कर सकते हैं कि नस्व नहीं है और ये मसाला कि अबुबकर उमर की खिलाफत उनको खलीफा बनने का हक था ये भी तैह होगा कि उनको कोई हक नहीं था जब अबुबकर उमर पे वाजब है कि अत्रत ताहरा अलिए अलिए अत्रत के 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 अत्रत क ताफ़त थाफ़त हो गई, आपका अपनी कुतोब से, और हादिस मतवातरा से, और ये पुराने अदासतान के नस्थ नहीं है, मुताइन शख्स की नस्थ, बिलकुल मुताइन शख्स की नस्थ है, इतरत से मुराद हो यह नहीं सकता, उस माहौल में, जब हो कहते हैं इतरत की मेरे माहतरम है, आपके अपनी कुताब में है ना, जब आपके पास यूदख कामल लिए नहीं है, और यूद जब अब पह apartments साथ हुरूफ हैं, सब अहर्लों कर लगू वज़ए तो मजाँ तो नहीं हैं, मैं तो मजाँ तो नहीं कर रहाँ, जब आपके अपने किताब में है कि आये रिजाए कबीर को खमस मरत और दस मरत बोनों को बकरी का गए रज्व कु तो नामे मुथ को तो और बकरी किस किया उसी श्क्स किया है कि वो खिलाफत एतरत मेंबी से नहीं उसे खिलाफत पर गब्ज़ा किया तो अगर वो बक्या आयात भी हो खाली हो बक्री हो उसमें क्या ताजब है इस आयात में नाम ते नाम तो अगर जब कुरान आपके किताब में नाकिस है और आपके पास देखें अद्धिया से अकिदा नहीं बनता है दलील से अकिदा बनता है अगर आपके पास कोई हदीस है किसी सहाबी का कौले कि कुरान कामल है तो हमें दिका दो उत्व तो तुमाई आपके पास है यह नहीं है सवाई मुझर्ण अद्धा के आपके यही है कि कुरान सबते अहरूफ में नाजल हो गयते है कौरान के साथ मुख्तलिफ वर्जिंस थे बग्ये वर्जिंस का है वई असमान साब ने जला दिया तो अगर उसमें नाम भी होते है ने जला देते है उससे क्या होता तर देखो मेरे बाई नाम से कुछ ही नहीं होता नाम से कुछ ही नहीं होता बहुत सारी लोग आगर हैं अगर यहां पर कुरान बेगर कोई आया होता ना कि आपका अमाम मसारा हसन है तो अल्ला जानता है कि अभी पूरी अलम दिस्लाम में लाकुम मिलियंज लोग उतने अपना नाम हसन रखते हैं इसी महाबत में कहमा हम इमासन बो जान बाइ ठेहा सिफाद बता दिया। रिज्जा अन्तमिनी बिमन्सलते और हारून बिलकुल मुसा जैसा था कह नफस नभी आप टो नवी जैसा है, नभी के मॉर्तबे पर है नभी के मरतबे पर है रिया रिज्जा जब कुरान ने तंसी इससे ज्याहाएद प्रणिआएज आप पर जायाएद है मुस्लिम है साह'da im' Flash की अ'deos है रसूल ललाhul- craw 1999 इमाम अहसाइन अलिही से लियुक्त को लेका है अमर को नहीं लेका है इस्मान को नहीं ले अन्फुसणा किसको लेका है सङ्यिद मिस्लमीन अलिय अलिय인지 इस्लम को लेका है मैं उसका जवाब देदू वगाल लजीन कफरू लिल्लजीन आमनू लुकान खेरम मा सबकूना इलए कुफार ने इमान वाले हो से कहा कि अगर ये बात सची होती है ये हमसे बहत उससे पहले ना जाते है और जब इनको हिदायत नहीं मिली तो उन्होंने कहा ये इफके कदीम है वा मिन कबल ही किताब मुसा इमाम और रह्मत इस से पहले किताब मुसा था ये शखस इमाम और रह्मत है ये कौन है जो साबक है साबक है वा हक की तरफ दूसरों से सबक ये हमारे किताबों में आहादिश नसूस बरी पड़ी हैं ये सुरह इखकाफ का भी जवाब विन कबल ही किताब मुसा इमाम और रहमाँ आप कहता है कि इसमें कुरान पिछले आयत में साबग का जिकर है जो लोग सिबकत कर गए हैं उनका जिकर है ये साबग की ये खासियत है कि ये इस से पहले किताब मुसा ता और ये खुद शफ़ इमाम भी है ये रहमत भी है और ये अली अभी तालिब सलवात अल्लाह आले है जैसे कि सुरह दूसे सुरह में भी उसका वो तो नसके साथ मुझूद है बारहों मेरा टाइम करता है जी इलामा साब इसमिल्ला रह्रहीम लएस्फियारी ईारिज से विए बात केई है कि वुद नुस्थ दूसरों के इमाम हो सकता है और वुद द्धायत तो रहनुमा इकर सकता है देखें मन्तिक बंतिक से जो बाते हम मर्जी कर लें कुरान कुछ मामले में बिलकुरध दिलाला है कति अ नसूस तो भाहए है इस से उम्मद का इजमा है कति धलाला भीै मुझ कहता है कि मैं लिहादी लिल्यती ही आखवान उप अब हम कहते है कि नियर वो घ्लिठा क्का रिभी है जहरी बात है कि इल्म से मिलेगी अलमा हैं, हजारों में हैं, लाखों में हैं, तो वो जरीया और मीडियम और वास्ता बन जाएंगे, उटकी हिदायत और रहनुमाई का, तो उसके लिए हमें किसी खलेदा से इमाम की जरूरत नहीं है, यही अगरत अब्दिल्ला अब्न अबा बन जाएंगी, तो यह बिसिकली जो है, वो बात है, यह यह बात हम करना चाह रहे थे, दूसरा हसन लाख यारी साब ने यह पॉइंट उठाए कि कुरान किसी की पास जमा नहीं था, देखें बात ही है, चलें हमारे पास अगर जमा नहीं था, हम तो यह बात कहते हैं कि जी अगर नहीं भी थी, वैसे तो थी, लेकिन अगर नहीं भी थी, मतलब मुतफारिक तोर पे थी, यह बात हमारे असल में मुकदमा यह है, कि वो उनके हाफसे में था, बलो आयातुं बैयनातुं फी सुदूर लदीन अउतुले, यह कुरान किया है, यह तो एहल इलम के सीनों म जो है, वो रासिख आयात, तो यह आयात सीनों में मुझूद था, वाकिए यह बात भी है, कि देखें, आपके पास तो फिर प्रौरान है ना, मुसफ फातिमा का तथकरा भी हमें मिलता है, उसूल काफी के अंदर, और उसूल काफी के अंदर, जो हमें इन रिवायात का भी अल्हा ने रखा है, क्योंकि अल्हा ने अपनी किताब में यह आयत नाजिल की थी, इदा ख़द रबुका मिन बनी आदमा मिन जूरिहम जूरियता, माश्यक्वाला अन्फुसे, मारस्तो बिरब्बकुम, वान्ना मुहम्मद ररसूली, वान्ना अलियन, अमीर अल्मूमिन, मसला यह है, कि चले हमारे पास, अब कब तक हमें यह मतलब आप इल्जाम देते रहेंगे, कि जामिल कुरान ने यह कर दिया, वो कर दिया, अब आपके पास तो आ गया ना, मतलब उसूले शाफी में आ गया, ठीक है, बहुत सरी आयात आ गई ना, तो आप क्या मसला इरान मे इनको पब्लिश करने से, यह मसफ में यह आयात पब्लिश करने में क्या मसला है, मतलब अब हम इसका इदाफा कर सकते हैं, आज तो जामिल कुरान ने हमारे हाथ नहीं पकड़े हुए ना, कि जी आप का वो जो मसफ चले, जो कुछ थोड़ा बहुत आपके पास मुजूद ह है, तो कहने का मकसद यह है कि हमारा तो चले जाया हो गया, तो आपके वाला कहा चला गया, वो जो मसफ फातिमा था, पहली बात तो यह, यहां आप रवायात देखें ना, हसुले, मतलब काफी के अंदर या इसके अंदर, तो इसमें बहुत से आपको रवायात मिलती है, जि अगर जाया हो गया है, तो उसको अब, यह तो हमारे जामियल कौरान ने नहीं किया, यह हमारे सामने यह रवायत है, इसमें यह बात है, यह अपास मुसफ फातिमा है, और तुमें क्या मालूं कि मुसफ फातिमा क्या है, और यह तुमारे कौरान की तरह है, और इसमें उससे तीन गुणा जयादा ुरान है और तुम्हारे खुरान में उसमें एक भी हरफ नहीं है प्ये तो इमाम जाफर सादक आली रहमा के पास था इसको किसने जाया किया है अब ये तो जामिल कुरान का मसल़ा यह हमारा मसल़ा नहीं यह नहीं है अब सारे दलाईल अगर उस मुसफ में थे ठीक है वो तीन कुना ज्यादा था मुस्फ फड़ी था फात्मा फिर स्बसे आहम मस्वाइते हमी ये बता रही है कि ये मुसफ फात्मा हदरत techniqueselines पर नाजिल नहीं नहीं हो रहा था ये तो फ़ातम्म र्जी लानहीं पर पर नाजिल हैं ठीक है लेकिन मसल़ा यह है कि जिसकी तरफ मुसफ नाजिल हो रहा है जिसकी तरफ जिबरील-इमीर आरे है उनको हम इमाम नवानें और हम झादिव को इमाम माल लें तो यह बात भी समझे बालता रहे हैं मतलब समझ में नहीं आती ना कि उनको इमामत से क्यों खारिश किया गया अच्छा अब असल में जो बाहस हम कर रहे थे ना उसकी तरफ आते हैं कि ये बात समझ में नहीं आती कि अगर इमामत की नुसूस चले ठीक है आप हमें हदीस सकलाइन ये वो सारी बाते कर रहे हैं मैं अभी उसमें त थवातिर कह ले हमारे नजदीक अगर पास करेंगे तो हम कहेंगे कि पहले तो उसकी उपर वैसी जरा और कलाम बहुत ज़यदा हैं ठीक है हम अभी उसमें असल में पढ़ना नहीं चाहते हैं ठीक है पर उसके मानी में इतने जज़एदे अखिलाफाद हैं ठीक है जो हमारे حسن نے عمامت کے مسلسل دعوے کیے, اولاد حسین نے عمامت کی مسلسل دعوے کیے ان میں ایسا نہیں تھا سب سے پہلے تو ہم نے کہا بنو پاسِ علیہدہ ه übrig پھر محمد بن حنفی اللہ علی스럽 پھر آپ آ جائیں اولاد حسن میں سے انہوں نے اولاد حسین سے عمامت کی مسئلے میں اختلاف کیا انہوں نے دعوے کیے ان سے اصولہ کافی جو ہے وہ پھری پڑی ہے ہماری عمامت کی جو سیریز آج کل شر رہی ہے उसमें कोई तीस एपीसोड के करीब हमने यही सारे अग्तलाफाद, तजादात और कंट्रडिक्शन दिखाई हैं कि इमामत का अजीब मौमला था कि अउलाद हसन ज्या हुआ वो इल्जाम लगा रही थी अउलाद हसन पर उलाद हसन ज्या हुआ उलाद हसन की उपर इल्जाम लगा रही थी अब जैसे मिसाल के दोर के अब आप देखें कि मौम्मद बिन हनफिया अलाई रह्मा जो है उनका इफ्तलाफ उन से हो जाता है अब उनकी वज़जा से एक पूरा जो है वो फिर्का भी बन गया एहले तश्यू का फिर हम यह देखते हैं कि दुल्ला बिन हसन नहीं ने जहा हो अपने बीटे के लिए इमामत बाव बकाइदा डाला इमाम ज़ाफर सादक अलेी रह्मा की ओपर और अपने बेटे के इमामत के लिए उन्हें मजबोर किया इसके बाद हम यह देखते हैं कि हज़रत इजएड जिय vere mortal पाकिया अले दो हिनकी इमामत का ना स عورتوں کی عزت پامال ہو رہی ہیں ہم لوگ میدان جنگ میں جا کے لڑے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اولاد حسن کا جو کردار ہے وہ وہی ہے جو حیرت حسین رضی اللہ عنہ نے ادا کیا مطلب جس مقصد کیلئے حسین رضی اللہ عنہ نے جو امامت کا وہ بیان کیا جاتا ہے نا کہ امام کا کام ہے کہ ظالم کے خلاف کھڑا ہو تو اولاد حسن یہی تو کام کر رہی تھی اور وہ اولاد حسین کے پاس جا رہی تھی اور انہیں بار بار متوجہ کر رہی تھی کہ بھائی ہمارے بڑوں نے اس کے لیے قربانیاں دی ہیں اب حضرت زید جو ہیں یہ حضرت جو ہے وہ حسین کے پوتے بنتے ہیں ایک طرح سے علیہم الرحمہ وہ اپنے بھائی کی امامت کے قائل نہیں ہیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں وہ جو محمد الباکر کے جو شاگرد ہیں علیہ الرحمہ ان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو میرا والد نے تو مجھے نہیں بتایا کہ میرا بڑا بھائی امام ہے میرا والد جو ہے وہ مجھے اپنے پاس بٹھا کے گرم جو لکمیں کھلاتے تھے روٹی کے تو اس کو بھی پھونک مار کے میرے موں میں ڈالتے تھے اور مجھے اس کی گرمی سے بچاتے تھے تو اگر میرا بڑا بھائی امام تھا اور مجھے انہوں نے یہ نہیں بتایا یعنی مجھے جہنم کی گرمی سے نہیں بچایا تمہارے کول کے مطابق تو یہ میرے والد کی میرے ساتھ کیسے شفقت ہے اس رادی کے پاس کوئی جواب نہیں ہے سوائے اس کے کہ جی وہ آپ کو جہنم سے بچانا چاہتی تھی کیونکہ آپ انکار کر کے جہنم میں نہ چلے جائے مسئلہ یہ ہے کہ انکار تو انہوں نے کر دیا روایتیں تو یہ بتا رہی ہیں کہ انہوں نے اپنے بھائی کی جو ہے وہ امامت کا انکار کر دیا اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ حسین بن علی بن حسن بن حسن جنہیں حسین الفخ کہا جاتا ہے ٹھیک ہے اس ان کے بارے میں بھی جو ہے وہ پیج نمبر 350 پہ روایت ہے موسیٰ قادم علی رحمہ کی امامت کا انہوں نے انکار کیا بلکہ انہیں اپنی بیعت کے لیے مجبور بھی کیا تو انہوں نے کہا کہ بھئی یہ مجبور نہ کرو اچھا پھر اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ محمد بن عبداللہ جو نفس زکیہ کے نام سے معروف تھے انہوں نے امام جعفر صادق علی رحمہ کی امامت کا انکار کیا اور اپنی جو ہے وہ امامت کا دعویٰ کیا پھر جو عیسیٰ بن زید بن علی زین العابدین تھے یہ تو اب حسینی ہے نا عیسیٰ بن زید بن علی زین العابدین ان کے بارے میں روایت آتی ہے یہ لمبی چوڑی روایت ہے خدیجہ سے علی رحمہ وہ یہ کہتی ہیں کہ انہوں نے امام جعفر صادق علی رحمہ سے کہا تھا کہ آپ بیعت کریں محمد بن عبداللہ نفس زکیہ کی اولاد حسن میں سے اگر آپ نے بیعت نہیں کی تو میں آپ کا موہ توڑ دوں گا اور انہوں نے قید بھی کیا اچھا اس قسم کی روایتوں سے اصولے کافی جو ہے وہ بھری پڑی ہے کہ اولاد حسن اور اولاد حسین کا یہ جو جھگڑا چلا ایون کے اولاد حسین میں جو جھگڑا چلا امام جعفر صادق علی رحمہ کے جو ہے چار بیٹوں نے امامت کا دعویٰ کیا ٹیم کے دعویٰ تو ہمیں ویسی روایتوں کے اندر مل جاتے ہیں چوتھے کے بھی مل جاتے ہیں سب سے بڑے بیٹے حیرت اسماعیل نے امامت کا دعویٰ کیا پورا فرقہ بن گیا اسماعیلیہ کے نام سے اس کے بعد عبداللہ جو ہے وہ جو تھے اپنا آفتہ جن کو آفتہ معروف کر دیا گیا خیر باہر علی اس لیے کہ ان میں کوئی عیب نکالا جائے چلیں باہر علمان بھی لیا کہ ان میں کوئی عیب تھا لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اصول کافی کی روایت یہ کہہ رہی ہے 321 پہ کہ امام جعفر صادق علی رحمہ کی وفات کے بعد سارے لوگ متفق ہو گئے تھے ان کی امامت کی اوپر عبداللہ افتہ کی امامت کی اوپر وہ بعد میں واپس آئیں تو یہ روایت بھی 321 کی اوپر ہے اچھا سارے شیعہ کا اتفاق ہو گئے عبداللہ افتہ کی امامت پہ اور آج بھی بڑے شیعہ فقاہ میں سے جو ہے وہ افتہی ہیں یہ ہم جانتے ہیں تو مطلب نص اگر اتنی واضح تھی تو لوگوں کو غلطی کیوں لگ رہی تھی ان لوگوں کو جو امام کے فالورز تھے ان کے پاس بیٹھنے والے تھے ساری ساری زندگیہ ہم کے ساتھ گزارنے والے تھے انہیں یہ نہیں پتا چلتا تھا ایک بھائی کو نہیں پتا چلتا تھا کہ کون بھائی امام ہے چچا بتیجے کا اختلاف ہو رہا ہے آپس میں قزن کا اختلاف ہو رہا ہے تو اختلافات اتنے زیادہ امامت کی ہیں تو اس کا وجہ کیا ہے وجہ ہمیں روایتوں میں آتی ہے کہ جی حسد کر رہے تھے تو ساری جہاں اترت فاطمہ کو ہم پھر گندہ بنا دیں ہم یہ کہیں کہ جی ساری جہاں وہ حسد سے بھرے پڑے تھے جزاکو ملی جی سر بسم اللہ الرحمن الرحیم دیکھیں میرے محترم ناظرین الحمدللہ حدیث سقلین کا اور حدیث سے آیا یہ ہے مباحلہ کہ یہ رہنوں نے کوئی رد پیش نہیں ہے قرآن سے نص مانگ رہے تھے ہم نے نص پیش کر دیا اور الحمدللہ میں نے جتنا کہہ دیا کہ بھئی جو نفس نبی قرآن کی نص کی روح سے جو نفس نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسا ہے اس کی امامت متعین ہے اور یہ نص ہے امامت پر خلافت پر اور حدیث سقلین بہرحال رد کوئی پیش نہیں کر سکے اور اپنے خلافا کے لیے کوئی یہ اور یہ ابھی تک یہ نہیں پیش کر سکے یہ بات کہ بھئی جب اللہ تعالیٰ کہہ رہے علیہ وآکملتو لکم دینکم آپ کیسے کہتے ہیں کہ امامت پر نص نہیں ہے یا تو قرآن جھوٹ کہہ رہا ہے پیغمبر نے جھوٹ بولا نص تجیر وباللہ یا تو آپ کا موقف باطل ہے اگر علیہ وآکملتو لکم اگر دین کامل ہے تو امامت پر نص موجود ہے تو آپ کیسے یہ کہتے ہیں کہ امامت پر نص نہیں ہے امامت پر نص نہ ہونا یعنی پوری امت کو گمراہ یہ کہتا ہے القرآن یهدی لیلتی قرآن تو ہدایت کر لیتا ہے تو آپ آجائے نا بھی پاکستان میں انتخابات نہ کریں اس کے بعد ہر ایم این اے کے سیٹ پر قرآن رکھ دیں قرآن کہہ دیں قرآن مرنمائند ہے اور آپ کے جو پارلیمنٹ ہے اس کے سپیکر کے لیے بھی قرآن رکھ دیں پرائم منسٹر کا عوضہ وہ بھی قرآن صدر کے لیے بھی قرآن رکھ دیں یہ قرآن ہے ہدایت کر لیتا ہے قرآن صدر امام ہے یہ سب کچھ چلا دے گا اور بھئی یہ کوئی کہنے والی بات ہے یہ کوئی آقل اس کو کہتا ہے بس ان کے پاس کیونکہ جواب نہیں یہ ان کے پاس آپ جس موقف عدم نص آپ کا موقف قرآن کے خلاف ہے اور یہ واضح البتلان ہے یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ یہ دین کامل ہو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے آقل ہیں اللہ تعالیٰ کی اب آتے اولاد احمد علیہ وسلم کی طرف انہوں نے کہا کہ زید نے ابو خالد کابولی کے ساتھ یا مؤمن اتاق کے ساتھ انہوں نے گفتگو میں یہ کہا ہے کہ بھئی میرے والد نے تو نہیں بتایا کہ میرے بھائی امام محمد باقر علیہ السلام اللہ کے ہو جاتے ہیں یہ بالکل غلط پیش کر رہے ہیں صدیس کو حدیث میں یہ ہے کہ خروج پر دویاں پہ دو باتیں ہو رہی ہیں وہ کہہ رہا ہے کہ تم آجا ہمارے ساتھ خروج کرو مخاطب سامنے سے کہہ رہا کہ میں صرف امام وقت کے ساتھ خروج کروں گا اگر اس کے ساتھ کوئی خروج کرے تو وہ نجات پائے گا اگر اگر اس کے ساتھ کوئی خروج نہ کرے تو وہ نجات نہیں پائے گا تو یہ کہتا ہے کہ مجھے اب یہ کہتا ہے کہ آپ کو میرے والد صاحب نے بتایا مجھے نہیں بتایا یہ جو بتانے والی بات ہے یہ خروج کی بات ہو رہی ہے حرمت خروج کی بات ہو رہی ہے یہ اس کی بات نہیں ہو رہی ہے کہ وہ والد صاحب نے ان کو امامت का नहीं बताया, मैं आपको बता दूँगा, कि जैद ने खुद इक्रार किया, बारहा इक्रार किया हज़त इमाम मुहम्मद बाकिर अलिए साम की इमामत की और इन्हों अब्दिलाइबन अबास के आंक और उनके नाबीना होने की कहानी किताव काफी से खिक में अबदुलाइबन अबास में अमीर tomorrow, steak, भोइदने रबास की इमामत का इंकार नहीं किया है उस ने इस बात का इंकार किया है कि अमीर मुहम्मद इसाम के साथ उसकी गुफटगूती कि लाइलत अलिछ को मलाइका नाजम ये किस पे नाजल होती है बाकी इनका ये कहना कि बाकी अवलाद आएमा अलेहिम असलाद असलाद में मुनहरिफ निकले हैं, इनकी बात बुरसत है, मुनहरिफीन थे, इमात के मुद्धाई थे, ऐसे लोग थे, उसका जवाब क्या है? देखे मेरे मुhtरम नाजिन, इससे ये नतीजे ये निकलते हैं, कि इमामत पे कोई नस नहीं था, पहली बात हम तो ये थाबित कर चुके हैं, कि नस इमामत पे नस नहोना ये एक बातल चीज़ है, ये हो इनका अपना जो मकतबाई फिक्र है, वो गाबल दिफाई ही नहीं, वे पेके रगर नस है तो अव्लाद आम अलाद पुलाद आन इनो मैं इमामत की उत नहीं, ये एक जवाब सुनी एकत घर्से, ये कि मरे मुहत रमनाजिन, आला ताला क सी नहीं निशाने दुन एक अपने, आफ ये ले उन्हीं अमाद का इन्हान पूलिगए, इन्ही जा उन फिर्मा़ की आयत हर जगा है, हर चीज में लग अला की निशानिया यह लोकी स्सर्лично tv, क्तिलाफ धुल्वीम नहार उन्हार। अलॉड जायत हर जगा है, हर छीज में लग की अमौन जशानिया हर जगा है। उजग स्प जब पी कसमें लेकर आपाते हैं। अब जो लोग अल्ला को मांगते भी हैं उसके सिफाद में कितने अखिलाफ है भई इनके सिफाद में अल्ला के सिफाद में भई वो हमारे बहुत सार दुन्या के सबसे बड़ा मख़भ क्या है सबसे बड़ा मखभ है क्रिस्चन जीजस को अल्ला के भी अल्ला का बेटा कहते ह कि भी कुछ और कहते हैं कि अगर को अश्छास जलालत गुमराही पे चलते हैं इसका मतलब यह नहीं है कि वहां पे हिदायत में कोई नकस है हिदायत मुझूद है लेकिन वो मानने के लिए तयार नहीं है अब पर मुस्ल्मानों में आ जाते हैं और किताब किताब नार्श है यह किपला साहब यह आहल अहल इहन् अग्यान इर! किताब नहीं है आख जहभी साहब अँग में किताब के जाते हैं और आग रम के ता हर जिगाय तो यह कि वज़ Uh! आचा उस में देखें ये सफ़ा नमबर 115 में ये हदीश नखिल करते है रवा अब्दुल्लाइ बने खलीफा अनुमर बन खत्ताब अतत नबिया सल्लाह अलेह वाले इम्रातु फगालत अदुल्लाह एं युद्खिले नियाल जन्ना एक उरत आया नबी सल्लाह अलेह से के पास कि अल्लाह से दुआ करो कि मुझे जन्नत दाखिल करे नबी ने अल्लाह की बड़ी ताजिम किया उसमेंसे बाहर निकलता है अच्छा अधा हदीथुन महफूदुन मिन हदीथ अभी अस्हाक सबीई समया मिन गएर वाहिदी मिन सहाबा वा अखरजा हदीथ हुआ पर बहुत सारे दलायल ले काते हैं कि हदीथ सही है और यही बात अगर आपके अल्लाह कुर्सी बेटता है न आपके अपने अशावरा मातुरीदी आपकी तक्फिर करेंगे चैंगे कि ये शर्क बिल्लाह है जो कहता है अल्लाह इसरब आप फखर राजी के किताबों में जाए न इसके शद्द से तक्फिर करेंगे आप अबूलहसन अशरी के पास जाए उसके सिफात पे भी उनकारी बहुत है मैं आपको पुरान के कुछ आयाद बता देता हूँ कि फिर्के कैसे बनते हैं फिर एसलिए नहीं बनते के हडायत नहीं होती अल्ण की जानब से ब ठरहीं जान लेए अच्छी तर子 जान लें देखें आरव ताला सुरह मुबारके बकरह में फुर्माता है और अन्बिया के साथ किताब बेजाए और अन्बिया का साथ किताब बेजाए फिर्के खित्तम हो जाए इनलोग एक रास्ते पे आजाए अच्छा उमाख्तलव फीह इल्लवीन उतूहु मिन बाद मा जाएतहुम बईयनात अच्छा नान्भिया तो खित्लाफात किसे बने फिर्के बने फर्माया कि दीन में जोनों ने अख्तिलाफ किया है वो वही है जिनको दीन मिला है मिन बाद मा जाहूम बैयनात बैयनात उनके पास थे बग्यम बैयनात उन्हों ने तलब दुन्या में इन्होंने तल्ब दुन्या में हसादत की वज़े से तल्ब दुन्या के वज़े से उखिलाफ किया यह कि बायना आप टै इन्होंने उखिलाफ किया मुलाइजा फर्माइये यह किताब तफसीर बैजावी अब्द creeping और अ비जावी बहूत बड़े मुपसर है अशाईरा के और मातूरी दिया के इस आया के जैल में सफ़नमर 112 जल्द नंबर एक में फर्मादते हैं दिन चाध में और किताब में किसने इक्तलाफ चाहे इल्ल लद्धीन उतो उन्हीं लोगों के जिनको किताब में ली उन्होंने इक्तलाफ तेफर權 बने किताब जो नाजल वी ते किस लिए? अख्तलाफात हल करने के लिए. ओतल अवार करने ही लिए? अजिए। कि ये इसलिए नहीं हुए थै इसलिए नहीं हुए थै इसलिए नहीं हुए थै इसलिए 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 नहीं हुए थै इसलिए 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 इसलि में हम जरा स्क्रीन शेर नहीं कर सकते वो कोई आप्शन ऐसी थी बाहराल मैं अलफास पढ़ देता हूँ असनल यारी साब उसको अपने हाँ निकाल लेंगे या लोग उसको देख लेंगे ये अश्फी में बन थर्टी फ़ूर पेज है मेरे सामने इसमें ये अरबी में अलफाज क्या है मेरी सुल्ब में से जो है वो ग्यारा जो है एक तो मैं और मेरी सुल्ब में से ग्यारा जो है इसा नहीं है तो अब लोगें कि यहां ऐसा नहीं है सिरुब उसका तथकरा हुगा तथकरा हुगा थाय। का भी तथक्रा किया उस पे अब्दल्ला इबने बार्सी रजी अलानों का तफसरा था खैबार अलाम इसको मजीड नहीं खेशते बात को लंबी हो जाए लगी थी दूसरी बात यह है कि हमने जो जिक्रत किया है इसमें अभी तक के उलाद आइमा में जो इखतलाफ हुआ है त तो उस इखतलाफ में बात यह है कि हमारे सामने शाफी की रवायाइत हैं या उसूल काफी की तो उसमें ये बात रवारे तोर पे नजर आती है कि इमामत का जो मुनकिर है तो वो काफिर है मिते अगर मैं यह रवायते कुछ निकाल के ज़र असको पढ़दा टूं कि अमामstad के यह रवायत है कि इस आयत के हवाले से वयूमल क्यामा तरल्लदीन कदबु अलल्लाही वजूह मसवद्दा यानि कुछ लोगों के चेहरे क्यामत वाले दिन जिया होंगे तो रावी ने पूछा कि जी यह कौन होंगे तो उन्हों ने का जी यह वो लोग होंगे कि जिन्नों का इनी इमाम वलेस भी इमाम। लेकिन वो इमाम ने है तो यह निकियामत व्लेदीन उन्के चेहरे जा होंगे। और साथ में ये भी रावी ने पूछा कि अगर वो अलवी हो तो उनों ने का भई अलवी हो तो वो रावी ने ये भी पूछा कि अगर उलाद अली इबन अभी तालिम में से हो उनों ने का भई उलाद अली इबन तालिम में से हो तो एक और रवायत है इमाम जाफर सादिक से इन्हों ने भी का कि कोई फातिमी और अलवी जो है वो अगर इमामत का दावा करे अगर्चे वो इमाम नहो तो उसने अल्ला के उपर जूट बादा ठीक है व्यूमल कियामतितरल्लदीन कदबू अललाहि वल्यूमल जिन लोगों ने अल्ला के वो जूट बांदा तो ये वो लोग है चाहिए इसके बाद आप एक और रुएट देखें ये बहुत इंटरस्टिंग रुएट है इसमें ये बात है कि तीन लोगों से अल्ला कलाम नहीं करेगा क्यामत बाले दिन और उनके लिए दर्दनाक अजाब है एक तुह है जिसने इमामत का दावा किया जबकि वो इमाम नहीं था दूसरा जिसने मनसूस मिनला इमाम का इंकार किया और तीसरा वो जिसने इन दोनों के लिए आखरत में कोई हिस्सा करार दिया देखें बात यह है कुछ लोगोंने क्ँछ लोगोंने क्या यहां तो आप कहें कि कि लाइन लगे हुई है इतरत-थ-फातिवा मेंसे लादे हसन लादे हुसाइन में से जिन्रों प्रवादे लाइन लगके हैं अब high-end i.e है कि बहौसरों ने दावा किया तो हसना और यह कि वजह से किया किसी और वज़ास किया बार लौत हैं हम वजह की तरफ नहीं मैं आ लेकिन लगिए इसमें बड़ा सुआल यह प्टा होता है कि यह हशंद इन बार इस्माइल इमाम ने कीवह उप design in बार बार यी बात कहते है नसेकती क्या है इस बारे में कि अहरत इसमाईल इमाम नहीं थे मुसा कादिम थे अब्दुल्लाफ्ता इमाम नहीं थे मुसा कादिम थे या उनके छोटे बार इमाम नहीं थे मुसा कादिम इमाम थे चार में से कौन इमाम था इसकी नसेकती क्या है मतलब हम یہ किस बन्याद पर हम ये क्लैम करेंगे कि जी घल्ती किस को लगी ये छास्फ में कौन मुवतला हुआ और ये सिर्फ यहां पर नहीं हुआ ये बहुत सारे जगों पर हुआ है बहुत सारे जगों पर हुआ है जैसे ग्यारवें इमाम उनके जो भाई थे हदरत हसन अस्किरी के जिनको जाफर कजाब कहा जाता है उन्होंने तो बारवें इमाम की वुजूद का इंकार कर दिया और वो भी उसली काफी की रुएते हैं वहां पे भी बजा हसन बियान की जाती है इसी तरह से मतलब बहुत सी मिसाले जो है वो बियान की जा सकती है मुसा कादम जो है उनके जो है और इसी तरह से जो हज़रत अली रजा है रहिमाहुमल्ला तो वहां पे भी आपको ऐसी मिसाले मिल जाती हैं कि उनके खानदान उनके बाईयों ने जो है उनकी इमामत का इंकार किया है कि ये काफिर थे पिर कही हो ने इमामत के दावी किया क्या ये सारे काफिर हो मस्zarह यह है कि और इस्फोल काफी की रवायतों मारजन दे रही होती है इन सब को ओलादِ usar referring को और उलादِ हुसाइन में से जिन्हों ने इमामत के दावी किया, खुद उन आइमा की दुबानी जो मंशूस मिन आलाए इमाम है, दिनकी बात हुझत है, कहने का मक्सद यह है, कि ये रिवाएत ये बतारी है, इमामत का दावा करने वाला काफिर है, बुसरा इमामत का इंकार क रहे इनको अच्छा मैं आपके सामने सिर्फ जो है वो काफी की एक रवायत रख देता हूं वैसे तो बहुत सारी रवायत रवायते हैं यह जो हमारे सामने रवायत है इस वकत एक मिनट मैं जरा इसको ओपन कर लूँ अच्छा यह मसला यह था कि अधुल्ला अलकामिल बिन हस लोख हांत हसन के पोते थे यह Nu्ह अभ आए हैं वह वह अपना आइनके पास एक मिनोत इमाम जाफर साधिक थे या इमां मुहम्मद अल्बाकिर थे ये मैं जरा देख लू बाहरल ये खैर बाहरल बुझे जरा देखना पड़ेगा लेकिन बाहरल वो जो भी इमाम थे इमाम मुहम्मद अल्बाकिर थे या इमाम जाफर सादिक थे इमाम मुहम्मद अल्बाकिर थे वही थे अब उनके पास जब ये आ कि विएईशेइन कानलहुसैन हब्तभिहा मिनलहसन यानी हज़रतِ हुसैन जो हो किस बुनियाद पे हज़रतِ हसन की से ज्यादा हगदार थे कि हज़रतِ हसन जो बड़े बेटे थे उनकी वलाद में इमामत जारी नहीं हुई यानी हम इमाम न बने और हुसान की उलाग वो इमाम बंजड ये उन्होंने एक इतराद उठाया मुसा बिन अब्दुल्ला जो थे उन्होंने कहा भी कि मेरे वालद ने कुछ बाते सक्त की हैं लेकिन बाहरल उन्होंने ये बाते गी उसके बात जो है इसमें जो इमाम मुहमद अलबाकिर ने तफसरा किया तो उन्होंने ये बात तफसरा करती ही एक लंबा चोड़ा जवाब दिया और लंबा चोड़ा जवाब देने के बाद आखिर में ये बात उन्हें कहते हैं एक बात ये है कि हड़ति हुसाइन के बारे में जो तुम्हारी राय है ना अगर तो अच्छी राय है तो अल्ह तुम्हें जो है वो इसकी उपर अजर दे और वे इनकुलता हुजरन वे अखफिर लाहुलक। और अगर तुमने उनके बारे में कोई ये मजलब इसका क्या मैं तर्जमा करूं बेतर है कि आप तर्जमा कर दें आप यूं कहलें कि घैर मुनासिब अलफाज तुम उनके बारे में इस्तिमाल कर रहे हो और बलकि तोहमत के अलफाज भी हैं रुए हैं कि तुम तो नहीं कर रहे हैं तो मतलब इमामत के जगड़े फरामटी वेरी पिगनिं की बात नहींए हा तो हरत हसेना हदुरियत हिस्ञैन उसके बादे के बाद हम देखते हैं कि मुहमत अलीजान अलाभीदीन उनकी उलादों में जगड़ा हुआ पिर उसके बाद मुहमद अलबाकर के अपने भाइयों के साथ जगड़े हुई Keys ayMAN ध्यवाज निए पिर इमाम हुसین αль-fahk trace की हमने बात किया है मुहमंद तकलिमा यह भी छो है वो आपको रुभायतों में मिल जाता है जो हुसान जो है वो इताथ की शहाद occupied है हुख के मकाम पे वो शहेद हुए थे मस्हारी यहा है कि कि अगनोंती पिए उनकी बैत ने की और ये सारा इखताफ हमें रिए रभायतें में मिलता है और मुसा कादम अला रहिए रहा येju कह रहे हैं इमां जाफर सादक के हवाला दे के कह रहे हैं कि जिस तरह त्मारे बड़ों ने ग्या हमारे बड़ों के साथ किया, यह काम आमारे بیعت میں سے تھی. जैसे हमारे किसी बड़े आलमी दीन की मसनद होती है, इलमी मसनद, तो उसके बेटों में हर एक में खायश होती है कि हम इस इलमी मसनद के वारिस बनें, तो इस तरह से बेटों में इफिलाफ हो जाता था, तो ये इफिलाफ बेसिकली था, जो बाद में उसको तकद्स कालिबादा बनाया गया है और उसे एक डिवाइन इमामेट बनाया गया था 3.4 जिजरी में जा के उससे पहले ये θा, ये माना जा सकता है, ये था, और ये समझ में भी आता है कि ये कामन है, ये यहाँ पे भी हो जाता है, तो रैसे खोलाह में उसकी इमामत के हम काइल है लेकि वो वाजिब अलनास है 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 इसको हम मानते है वाजिब अल ये कने इनके खलط अल्फाद इस्तेमाल कर रहे हैं कि जैसे वो रसूल हैं उनके पास फिर्षटा था था हो उनको दिलासा देता था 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 थैथ sì फिर्षटा और arqu cheating always को लिखता था और वह फिर्षटा अल्हा की चानिब से जो हलाल हराम कोई शरीयत नहीं लेका है वो फिरिश्टा जो मायकून होगा च्यामत तो जवाकात होगे वो बताता था और अमीर अल्यमुएन अलिए असको लिखते थे और जैसे इन्होंने खुद हदीश पढ़ी है कि इसमें एक लफ़ गुरान का नहीं है एक पुरान नहीं है एक फिरिश्टे का गुफ्दगुई अज़स जहरा सलाम उल्लाहा के साथ और अमीर-लमौईन लिष्जाव सालातों उसको लिखते थे और ये कहते हैं ये कहाँ है ये असरार में से अहलभाईत अलेमासलाम के पास है ये एक खास गुफदगूता उनके दर्मियान अब इनका यह सवाल के वह अजद अहरा झायूआ सलम लाह क्यों अमाम नहीं है और अमीर अमिख्वविभाइन ले अमाम है उसकी वज़विए किया है इसकी वज़़ण यह है कि अल्ला ह। کو امام بنائے حضرت زہرہ صلی اللہ علیہ وسلم کو امام نہیں بنایا امامت نص سے ہوتی ہے لوگوں کے اختیار سے نہیں ہوتی ہے اور ان باتوں سے نہیں ہوتی کہ جس کو فرشتہ نظر آئے تو اس کو وہ امام بن جاتا ہے تو اصل مصحف فاطمہ کی یہ یہ داستان وہ اسرار علوم میں سے ہے سری علوم میں سے جو اہل بیت علیہ السلام کے پاس ہے اچھا اور فرشتہ کا نظر آنا میں آپ کے خدمت میں عرض کروں یہ اس سے کوئی نبی نہیں بن جاتا قرآن میں سورہ مریم میں متعدد آیات ہیں کہ جبرائیل آیا اس نے بہت مخفصل بات کی حضرت مریم علیہ السلام سے علیہ السلام سے اور گفتگو کیا تو اور صحابہ کے متعلق جیسے فرشتہ جو اسلام دیتے تھے عمران بن حسین کو بخاری وغیرے میں موجود ہیں اس کے متعلق میں نہیں جاتا اچھا اب یہ کہہ رہے ہیں کہ کہ آپ کہتے ہیں کہ جو امامت کا ادعا کرے وہ منکر ہے جب امام آپ خود نصوص پڑھ رہے ہیں جب اتنے نصوص زیادہ ہیں کہ جو امامت کا ادعا کرے جھوٹے طور پر تو وہ کافر ہے بالکل ہمارا عقیدہ ہی ہے امام علیہ السلام نے خود کہا ہے چاہے وہ علیوی ہو یا فاطمی ہو اسی لوگوں سے جو آپ ایسا تاثر دے رہے ہیں کہ بہت زیادہ لوگ تھے جو امامت کا وہ بہت زیادہ لوگ نہیں تھے کچھ لوگ تھے مختلف ادوار میں جیسے حضرت امام حسین علیہ السلام کے شہادت کے بعد سنہ ساٹھ ہجری حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کے وفات کے بعد سنہ ترانوے ہجری کو امام عاصر علیہ السلام کی غیبت سغرہ کے آغاز سنہ دو سو پچپنہ ہجری تک اس یہ تقریباً دو سو سال کے عرصے میں کچھ لوگ آئے ہیں انہوں نے ادعا امامت کے جھوٹے ادعا کی ہیں جہاں اس سے کوئی فرق نہیں پر اس کا مطلب یہ نہیں کہ امامت پر نصر نہیں ہے انہوں نے جھوٹے ادعا کی ہیں جیسے مثلاً اگر دیکھیں عصیزوں اگر کسی جھوٹے کے امامت کی وجہ سے کسی برحق کی امامت باطل ہوتی ہو تو اس سے نبوت پہ بھی آ جاتا ہے نا علوہیت پہ بھی آ جاتا ہے بھائی اتنے لوگ دنیا میں وہ آیات کو دیکھ رہے ہیں ایمان نہیں لارے قرآن تو بار بار کہتا ہے افلائی انذرونہ الیلیل ابلی کیفہ خلقات بھائی اتنے آیات ہیں یہ لوگ کیوں ایمان یہ اس کا مطلب ہے کہ یہ آیات نہیں ہیں آیات ہیں ایمان نہیں لارہے بھائی اللہ سے نہیں ڈڑتے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے شق القمر کیا بھائی آپ مانتے ہیں شق القمر کو نہیں مانتے ہیں اللہمہ صاحب پیغمبر کے موجزات تو ہوتے ہیں نا چلیں پیغمبر کو چھوڑ دیں پتہ نہیں آپ شق القمر کو مانتے ہیں نہیں مانتے پیغمبر کتنے موجزات تھے اس کے قوم نے ایمان نہیں لیا लोगों का इमान नलाना लोगों का गलत अद्दा करना इस बात की दलील नहीं होती कि उसकी इमामत वो असल बात बातल है नबुवत की तरफ आ जाएं कितने लोगों ने गलत ने नबुवत के अद्दा किये तो लाइहा इबन खुएिलेत अलस्दी सहावी है उसने अमाम नबूवत का अध्या किया परिगमर صلaled का ओस्वेiser का है परिगमर के ह्यात में आद्धा किया सहावी ता अस्लाम हुआ किए हुआ अच्छा फेर उसने अभीवत का अध्या किया इसका मतलब यह है कि और तारीख इसलाम में कितने लोग आए हैं जिन्होंने नबुवत का इद्दा किया परगंबर यह वाद इस बात की दलील है नबुवत सरही से चूट है भाई हज़त मुसा अलेह स्सलात वासम के कितने आयात थे भाई इतने मुझज़ात जितने हज़त मुसा अलेही सराम के कि किसी कैना अखर में किया है आखर में किया किया अबुश्या कि अगुऑun बुश्यान बहुआ के बहुद्दा कि पहारी को उता दिया वो बबनी इसराइल पर बड़िव वे बड़िव फर्माया के आए उसके आयाद जो कुरान में जीद में मुझूदे वाल्योम ननजी के बदानिक लितकून मिन खल्फिक आया वजावजना बबनी इसराइल बहर फा अत्बाः फराओन जनूद बग्या वाद्वान अबली हता इजा अदरक हो लगर्क इसी तर आयातें वेद गतलतों नफसां फदारातों फिया फकुलना धरिबूह बबादिया कजाली के युही ल्लाह ल्मुटा मुर्दा जिंदागिया कितने आयات उसने लेका है भई मुसा आले आखिर में बाई बनी इस्राइल सब तो सेथ तरह सब सेथ तरह सब हजiri आकुब हज़िए उस्वार दे सब के उलाद है वगई इतने मौजिजात दे करे आखिर मुसा आले से हम क्या कहते है कहते हैं ला अमलकौ इल्डा नफसी वाखी सर्फ मेराब भाई इस कौ्म मेरे बात मांता ही नहीं है तो सब उसके मोजज़ा जुट थे भाई सब मोज़ा जुट थे HP क्या है जब कौम ने सहाबे मुस अर्फिLe popularity भाई अकौम सथ स्यूण थे सब उसका कोहिटे है जब उसका उसको की वाई भाई अब भाई आपने किताब के उसल काफी पड़ी है मेरे तरफ देखें ना अद्लमा साब आपने पड़ी है हर इमाम पर कितने नसमें वजूद है पिर कहता है दलील गती कहां से लेका है भाई मैं आपको क्या बता हूँ जब आपने किताब नहीं किताब लगती कहां से पता चलेगा अगर किसी मतलब पे बाई हजारों अदीश उसके लिए हजारों हदीश उसके लिए दलील नहीं बनती कुछ लोगों का इंकार उसके बुतलान का सबब बनता है तो मैं इसको क्या कूँ ये कोई भई आप हक हको नहीं कबोल करना चाहते न अगर आप देखें मैं आपके खिद्मत में आर्ज करूँ क्या जएदिया के जो अमामत है वो खुद आइमे ताहरीन के अमामत के मौतरिफ थे और उन्हों ने कभी अमामत इसमाने में उन्हों ने कभी अद्धा नहीं किया क्या मनसूस हैं उन्हों ने सिर्फ जाहरी खिलाफत का अद्धा किया और उसकी वज़ज़ वाज़ है जिस दोर में वो रहते थे, बनी अमया के खिलाफत खतम हो रहा था, बनी अबास ने सियासी तारीक, असकरी तन्जीम चला कर, उन्होंने खिलाफत पर किया, और आपको पता है कि बनी अबास शुरू में खुद जाहिदी थे, बनी अबास के ओलाद ने, इन्होंने, मुहम्मद इबन अब् तीन सो में, यहिया अबने जाहिद से रिवायत है, साल तो अबी अनि अलाइम्म अलेहिम अस्सलाम, मैंने अपने वालिद जाहिद से पूचा के अएम्म कोन है, आहा कहा, अलाइम्म इथना आशर, आइम्म बारा हैं, चार गुज़र चुके हैं और चार आठ बाकी हैं, उन अनके वाले साप्ट, और जो बाकी है, आखी जाहाफ अलबाकिर, वज़र अस्सादीक यपनषा साइद हूं, बठ अनि मुसा साइद उनियू, बाइभ वए और योआपने हूं 我 बाद को बाकी आट एमाम में, एक एक का नाम उसे हैं ने बताया, एक मेरा बाई मैंने पूचा कि तुम नहीं की नाम कहांसे आपको मिल गया है यह पर मुलाज़ा फरमाइए कि यह किताब इखतियार में अरिजाल रिजाल कष्शी यहां पर मुलाज़ा फर्माइए, सफ़ा नमर 25 पिचान वे में, हदीस है, यह बोड मा, एक शखस नाओ, उसका नाम अबू सबाह ता, उसको खबर पहुंच दिया कि जएद आपसे नाराज है, जएद आपसे नाराज है, जएद के पास जाता, किता जएद, तोजी याद है, जएद आपसे इसको कोच जाए, उसके वसी को एक आदमी होंगा, अच्छा, और तू खद मुझे से, मुझे से सीखता था, तुख जए तुख्व मुझे कहता था कि अमीर मुहिन असाम के खुद्वे मुझे सुनाय करो, मैं तुझे सुनाता था. ये मैं उसे बात की, जए राजी होगा, कहां कि हाँ आप ये बात हुई है. पर मैं अमाम जाफर सादिक अलिह सलाथ के पास गया उन्हों ने कहा कि जैद से आपने ये अबनी पूछा कि अगर एक वक्त पर चूंके जैदिया के ये अकिदा है ना कि जो भी इमामत का अद्धा करें और वो फातिमी हो तो वो इमाम है अगर दो बैएक वक्त अद्धा करें तो उसका क्या होगा ये जैदियों पर बड़ा इशकाल है कि दो अधाफिमी अगर अद्धा करें तो इमाम अलिह साथ इसके इलावा मारे पस बहुत सारे आखादिस है कि जैदिया के अमामों सब इतराफ करते थे आमामत का और वो कभी एद्धा नहीं करते थे का मनसूस हैं वो सर्फ जाहरी खिलाफत का कि उनको तमना होती थी मेरी गुदारिश है कि ज़रा ज़्यादा लंबा हो जाएगा हम आखरी टन न करने इसको नहीं मेरे पास बहुत सारी बाते रहती हैं महने आपसे कुछ सवालागाथ मुझे तीन चार सवालाथ आपसे पूचना है पर आप करते हो लें आप भी मुझे सवाल के रहें, मैंस वाजव जवाब देने के लिए आज़ए हूँ जो सवाल आपने हैशूने, काफी किसे उठाए है ख्ञाइंचना चाहें तो जितना मर्दी आप खैंच ले मसला तो यह होता है ठीच है जितना मर्दी आप उसको खैंच सकते हैं हमारे पास भी सारा कुछ मवाद पड़ा हुए लेकिन मेरे काल मेरी राय यही है कि हम इसको आखरी टर्म कर ले मेरे मेरे तीन सवाल मुझे अभी यह तस मिनट की टरनी होगी डक्टर साथ ठीक है जी बिसमिला की जी बिसमिला टाइम लगा रही है नहीं जी एक तो हसनल यारी साहब ने जो है वरत मुसा अलिएसलाम की मिसाल दी कि देखें जी बनी इसराइल भी तो अवलादे जो है वो अंबियात थे तो उन्होंने भी नभूबत का इंकार किया देखें बात ये है कुछ लोगों को जो है इंकार करना ये और बात है सब के सब कोई शुबा पड़ जाना यानि नभी के बारे में देखें बात ठीक है कि कुछ लोग जूटे नभी की तरफ भी चले जाते हैं लेकिन पूरी उम्मत तो जूट यह है कि लेकिए, जो नबी होते थे, झा वो हम यह कह रहे हैं, कि उनके तो नाम है ना, वो मनसूस मिनला है, आला की तरफ से मुसा आएसलाम का नाम, जितनी मर्दवा कुरान में आया है, श companies की किसे का नाम आया हुए, अब हम उनके बारे में क्या बास करें तो वहां तो शब शुबह नहीं नहीं रह जाता मुहम्मद रर्सूल असले सल्म का नाम आ गया तो उसकों मेरे खाल में आहिमा के साथ क्यास ना करें उसकी वज़े यह कि कती दलील तो मुझूद है इसलिए हम कहें कि जी अगर सारी भी एक तरफ हो जाएं तो फिर भी वो किताब के मुझर हैं लेकिन हाइमा के नाम हमारे पास कताब िना और नहीं चाहन से किताब पर यह करण नहीं आवाइन किता कर रह तो तरजारी में नहीं है ये शाफी जो तर्जमा है प्रीवन नाइब इसमे क्या है कि जब इमाम जाफर सादिक अले रह्मा की वफात हुई है तो उनकी वफात के बाद बलफास की हैं के हिशा में सालें कि हम मदीना में भाद ओ फुभात बी अब्दिल्ला अना वसाइब ताक वन्नासु मुझ तमिउना अला अब्दिल्ला इबन जाफिर अनना साहिब अला अ्मर बाद आपि यामिन सब के सब का, मुतर्जिमी ने पी ये struggles की ए किस निए के सब के सब का इतिफाक हो हिस फ्कवाब इज्मा गया पर आपको आपना ये पैत अंसे हाद को बात बात उपल्ह उपली यह हैं watch अश्हके प्याकर के वैब का अव्दिलगास पाद Sब्दी। जबसे वो तो बाद में वापस आयें। Оп 사ल या इमामत कहने का मक्स forced यह कि क्या इतनी मुबां चीज थी कि सब के सब ही एक इमाम की ओपर आज़े तूट पड़ते थे और इसको इमाम मान लेते थे और वो इमाम होता ही नहीं था बाद में उनके लिए वाध था कि ये इमाम है हम असल में यही बात आप से अर्ज करना चाहा है कि देखें बात यकिए यह है कि ये मौमलाथ वाधि करते हैं कि इमामत कोई कलियर चीज नहीं थी अचाए इसके बात भी आप आप देखें के आपके वाले साहफ तो चले गए, orn आपके वाले जाहाँ के बात, अबति अब्लाह जो है, उमामत कदा दावा करे हैं तो खरो उन्ने कहा बाई, अबति आपकें, आपके गारे Alors्पी वहने कहा हैं, तो अपर्लाह माफूलौू, माम रिया्ट, मक्सिद ही यहा है क Race आमामत का दावा कर रहा है जिसकी उपर सब शरी इमामत का अतिफाक हो रहा है जिसकी बारे मेंशला इमामत भी जैसे इमारे अवारे अलामते नबूवत है तो उनकी किताबोंальную में имамत आती है कि जी बड़ा बेटा होना चाहिए. ठीक है वो निकाल लेते हैं मालम टॉकुन फिए आहा भी राया भी नहीं निकाला है ना बात तु यह आहा भी तो है रावियों ने निकाल लिए पारे में तो चले एक एक इख्तलाफ पैदा वगया कि वो-इमाम सापकी जिन्दगी में फोद हूई है कि नहीं हुए है, उसमें भी एक इख्तलाफ है, सारे मुटविकद नहीं है, होऊसे कहते हैं कि जी तोरिया किया गया और उनको जो है, वो उनकी लिए हिजाब मगरर किया गया था, उनको इसमाइलिया को यह क्लेम है, उनके लिए हिजाब मुकरर किया गया, तो मुसा कादमह आले रहमा को, और मुसा कादमह बजड़ने कि अव् REAL रहाना, सुम्ह माद इल्लभा, उनका मैं कहाओ, कर दिया गया ताकि उनको शहीद ना कर दिया जाए चूंकि असल में वारिस वो थे ठीक है तो ये तकिया किया गया था ये कि नहीं है कि मुसा कादम विससे चले गाए कि मुसा कादम अलियरह्मा आखरी अमाम थे वो पर अमामत को मान रहे थे तो नहीं है कि आप हजारो अधीसे तो मुझे नहीं नदर आती मैं तो यह कहरा हूँ कि खबरे वाहिद भी शीया मसादिर की अधीसे हैं तो हमारी एल सुनत की किताबों में तो 12 वे सब्हादे में कोई अधीशे नहीं है, अर्थ के बारे में आप दिखा देते हैं, ठीक है चले आप दिखा देते हैं उसमें भी डिबेट है हम यह कहरे हैं, लेकिन उसके बाद जो आपके आहिम्मा हैं, उनकी इमामत के रावाले से फ安全 & मनाकिब है लेकिन उसके बाद तो चले कुछ भी नहीं है ना वो जो आपके अगले नौ हमारे हां कहां पर सुनी मसादिर में तो नहीं है शीय मसादिर में भी अगर हैं तो अख़बार अहाद हैं अब ख़बर वाहिद कैसे हुजज़त हो सकती अकीदे के हाईलायबल है कराब अब लुजज़द हैं कि हमने तो य। हमने तो इसको वो हाई लायिक कारे सारी现 करें کہ ये रवायते बही गिन ली हूई हुई है कितने-कितने रवहते करें के मक्स्ट है कोई मतलब आप ये दावा नहीं कर सकते हैं कि हजारों रवायते हैं, हजारों रवायते कहां से रवायते आगी है, ठीक है, वो हजारों रवायते किस सरह से बनती है, वो नीचे बन जाती है, ठीक है, तो नीचे जाके भी सही बात ही है, कि हजारों नहीं बनती है, उपर जाएंगे, तो रावी तो रावी तो रावी तो रावी तो तो ये कहते हैं शोबा ये कहते हैं कि जी मैं ये कहते हूं कि जी बंदा जिना कर ले लेकिन इससे रवायत ना कर ले तो कहने का मकसद ही है कि वो ठीक है आपके रावी हैं लेकिन आपके रावियों के बारे में हमारे हां एकसेप्टनस नहीं है वो आपके लिए दलील हो सकता ह हमारे लिए दलील नहीं हो सकता हमने कहा कि हमारे लिए दलील क्या हो सकता है हमारे लिए दलील कुरान है या फिर हमारे लिए एल सुनत की किताबें और फिर यो आपके हां भी मसादिर में जो चीजें मुझूद है मैंने कहा वो भी मतवातिर दर्जी की नहीं है पुरान में त कहने का मकसद यह है, कि जहां इसको मतवातिर बना के कतियों स्भूत बनाे भी जाता है तो उसके माने में अग्तिलाफ है और फिर आजली रजिघत हानों से नीचे चले तो आपको तो वकतियो फ़बूत भी नहीं न मिल्ती, तो गतिव दलाला तो दूर की बात है, फिर यह सारा इस्कलाफात यह साबित कर रहे हैं, कि कोई चीज कटई नहीं थी, कोई चीज कटई नहीं थी, हर कोई इसको अपनी तरफ यह वो खैंच रहा था. तो हमारा असल में कहने का मकसद ये था कि आप ने ये बात कही आप ने ये बात कही कि इन आइमाने हसद की वज़ा से दावे की है चले ठीक है इन आइमाने हसद की वज़ा से दावे की हैं लेकिन कहने का मकसद ये है कि ये जो रवाइक हमने आपके सामने टेश की है आप ये क को अपनी उलाद के लिए खास कर लिए और इसकी उपर वह उनको मफिरत की दूआ दे रहे रहें ।। और मुसा कादम और मुहमंद तक्या अलियराह्मा रिय। वह हुसान को जो कि मुसा कादम की इमामत से निकले वहलगे उन्होंने इमामत का दावा भी किया, उन के लिए वो जो है, वो कह रहे हैं कि वाकिया करबला के बाद सबसे बड़ी जो है, वो सानिया हमारे हाँ, वो वाकिया फख है, तो कहने का मक्सब यह है कि वहाँ ऐसा कुछ भी नहीं था, इमाम जाफर सादिक अलियराहमा जो है, उनकी उपर उलादे हसन क्यों नहीं की, हला कि पहले वो इनके पास आयते मदद मांगने के लिए, तो कहने का मक्सद ही है, जिन लोगों ने इमामत के दावे की, इमामत के कौल किये, तो उनके बारे में कोई सख्त रवायत हमें नहीं मिलती, बलकि उनके बारे में नरम तरीन रवाया, आहमा यसना शरीया का रहा है, वो या वो उनको जन्नत की बशारती भी देते रहे, जन्नत की बशारते हैं, उनके फालवर्ड के बारे में जन्नत की बशारते हैं, ठीक है, और उनके बारे में ऐसे, और फिर आपने बात की जैदिया की, तो जैदिया तो ये रवायते लेके आते हैं, अ मैं ज्यादा तफ्सीर में नहीं ज्यादा वक्त भी खत्म हो रहा है तो रुआते तो उनकी किताबों में भी मुझूद हैं जजाकू जो डाक्टर साब में बात रहे हैं क्योंकि दस में लिए बहुत सारी बातों को चेड़ते हैं अपने बाहस में बातों का जवाब मेरे लिए मुम्किन नहीं होता है इस मुक्तसर वक्त में और मैंने इसे सवाल करने होते हैं तो मैं अभी जो मैं अपना दस मिनिट लूँगा इसके बाद यह मैं उससे कोई स्पिसिफिक सवाल करें भई फिलान जजी से ऐसा है या फिलान वाक्या इसा है उसका जवाब दे दो ठीक है ना तो फिर भी मैं उनसे कुछ मिनिट लेके उनके से स्पेसिफिक सवाल करूंगा ठीक आन मैं में मुज़ीद इस्टेला नहीं करूँ स्पेसिफिक सवाल का स्पेसिफिक जवाब ले एक डूसे से क्यूंके ये वक्त इसके लिए काफी नहीं हँता है मांँते हैं आप पैरसाथ, मैं गुजाश़ आप आप लोगों के हिदायत के लिए लोग भाई जान देते था आप कुछ बदराश करें कोई बात नहीं कितने नौ बज़े नहीं शुरू है हमारा ये प्रोग्राम अभी एक गंटे चोवन मेने दो हैं प्रोग्राम एक गंटा चालीस मिनट हुए है आई तिंग चलें दो गंट मीरे ये किन ये जोए फैरिंटे तो करीम करीम मैं मेरी गुजर्श यह मेरे ख्यार्म में यह ना किवला ये नस्प पेश करते हैं कुरान से चरो अमूमी है कति अ दलील या कति अ सबूत हमारे नजदीक नहीं है ये जो हदीशे बुखारी वा मुस्लम जो है ना ये हदीशे मनजलत हदीशे जो सकलैन और ये जो एक हमारे हाँ उसने बात कर रहे थे डक्टर साब कि ये ज हज्जत अलविदा के मौका पर उड़नी के ओपर भी नभी पाक स्वेल ने ये यही कलमाता फरमाएं और हमारे हाँ एहल सुनत के हाँ कि ये है कि ये गदीर खुम पे है और वहाँ थोड़े से असाब थे ये मौला ने इसाब साब ने भी ये कहा था तो मैंने इनके समने नभाता वहाँ भी ये अर्शाद फरमाया और घदीर खुम पर भी ये पर इसको ना दुबारा मुकरर अर्शाद फरमाया तो एक मैं ये ये मेरी गुझार सुने इसमें देखें एक डाम तो अभी हंसनल यारी साब की है ना एक मैं ले ले लेता हूँ एक फिर इनकी आ अभी तो ये आपकी टर्न का ना जबार साब डाक्टर साब ये जवाब देंगे ना इसके बाद फिर कर लेते हैं फिर ये इनको मकमल करने ने सवाल जवाब करने ने हैं प्लीज हमें अपना सर इनका रिपलाइग करें सर ये डाक्टर साब ये आपकी टर्न है ना असन साब बिसम नल्रहिर्मान रर्भाइम आँ यह कहते हैं कि बैए अजिए मुसा अश्वाणिस सेफ़ के पूरी ओम्मत तो गुम्रा नी हुए पूरी ओम्मत गुम्रा हुई है देखें ऑभिए मुसा अश्वाणिस से पारी से वाड़िये मुसा आहरून ने क्या अर्ज किया आहरून ने या आर्ज किया फूरी काम पूरी काम ने बच्ड़ए की अबादत की सुआए कुछ लोगों के और ये मुझे पतल करने लगे थे यानि देखें मेरे बाइए बियनात थो हज़़त मुसा अली सहम के पास बहुत थैं और सब के सब सेयद हैं सब कावम उस जमाने में आहल बायत थैंगा कौम सब मुसा अली सहम की शरीयत में देखें बनी इसराइल आहल बायत यानि याकुबल अल्ड है सब ने सिर्फ ऐसा काम किया वो क्या काम किया है उन्होंने बचड़े की जो इसमें कोई फाइदा भी नहीं है और उन्होंने अज़र्ट आरून आले इसमें को कतल करने लगेता है कि अगर आप मुझे हमें मना करता है मैं आपको कतल करने गा आपके से हमें मनद करते हैं बच्छे की अबादत से तो इसके बराक्स आहमें ताहरीन आलेम साम के आउलाद में नहीं नहीं मिलते हैं कुछ लोगों ने इढ़ाए इमामत किया कुछ लोगों ने ये 200 साल का जो अर्वा है 200 साल में कुछ लोगों ने इढ़ाए इमामत किया हम उनकी म선बत करते हैं हमके की बात घलंटे कुफर है ठीक है अच्छा आपने जो हदीश पढ़िया है कि सब लोग मुझतम थे अब्दल्लाइ बन जाफर पर उनके इमामत पर यह आपका आपका तर्जमा है हदीस यह है कुना बिल्मदीनती बाद वफात अब अब्दल्लाइ अना वसाहिब तक वननास मुझतमिवूना अला अब्दल्लाइ अबन जाफर अन्हु साहिबूल अमर बादा भी फदाखलना अलिह यह अननास जो है इससे मुराद सब शीया लेते हैं यह जो लोग वहां पर है जो आम लोग वहां पर है जो आम लोग इस तरह नहीं है यह तो किसी आपको नहीं मिलेगा कि सब शीयों का अजमा हुआ था यह लोग खुद भी गए थे इसलिए कि उनको शक था अब्दल्लाइ की अमामत पर उसको इम्तिहान किया बता चला कि इसको कुछ नहीं आता यह वह अन्नास से मुराद वहां पर जो लोग थे आम लोग थे यह से मुराद सब शीयान नहीं है कि सब शीयान की भी अजमा किया हो यह बाद आप किसी नहीं है अच्छा पर यह लोग गए मुस्य काजिम आले इसलाम से उनसे पूछा कि आप इमामे हैं उन्हों ने का यह नहीं कहता इसकी वज़़़ए क्या है कि हजज़त इमाम जाफर सादिक अलिए सलाथ असलाम को जब मनसूर ने गतल किया था उसका यभी ही हुखम था कि जो इनका वसी होगा उसको भी गतल किया जाए यह यह को तो मैं आपने देखा होगा पड़ा होगा तो पूरा वाक़ पुरे ना तो इसलिए अज़त मुसब नजाफर अमाम सादिक अलिए सलाम ने अपने चार वसी बनायते हैं उनमें से एक खुद उन्होंने मनसूर को बनायता मनसूर ने पूचा कि उनका वसी को ने उन्होंने का कि एक आदमी पर उन्होंने वसी चार पर वसीद किया उनमेंसे आव एक खुत है तो उसको पता चल गया कि इमाम आले सलाथ और सलाम ने मेरी चाल को समझ गया तो क्यों कि हुकूमत के जानब से हुकम था कि जो उनका वसी होगा मदिने के गवर्नर को हुकम था को उसको गतल किया जाए इसलिए महमुसाइक काजम आले साम से जब उन्होंने पूछा कि आप इमाम है तो उन्होंने का मैं ये नहीं कहता मैं इसका इद्धा नहीं करता क्यूंकि अपने आपको गतल नहीं करा आना चाते थे जब उनसे पूछा कि आप पे कोई इमाम है तो उन्होंने का कि मुझ पे कोई इमाम नहीं तो ये इस लोग समझ गए कि उसका मकसूद क्या तो वो इस हालात को बहुत ही समझते थे उसकी वज़ए यह है वो अपने ऐसे इमामत है नफ ही नहीं करते थे वो एक ताउरिया है बुखारी में एक बाब है पूरा मैं इसका इद्धा नहीं करता कि मैं इमाम हूँ इसका मतलब यह नहीं है कि मैं राखिदा नहीं है मैं इद्धा नहीं करता अलान लोगों के सामने मैं प्रोक्लेम नहीं करता कि मैं इमाम हूँ कि मैं गतल हो जाँँगा अच्छा आप कहते हैं कि हजारों हदीस आपको नजर नहीं आई भाई कुछ आहादिस तो काफ बहुत सारे आहादिस काफी में हैं सेंखड़ों आहादिस तो हैं काफी में हर इमाम अलियस एक बड़ा बाब है बारा इमामों का किताब अलहुजम है उसके बाद हर बाब अमाम पे नसूस मुझूद है दीगे ना तो आप शियम मजभब के अंदर आके कहते हैं कि शियों के पास नस नहीं है और बाई सिर्फ किताब काफी में इतने नसूस हैं इस ताब काफी में इतने नसूस हैं तो आप कहां से कहते हैं कि कि नस-कति कहां से होनी चाहिए अच्छा ये सब नसूस कतिये हैं वाज़ए औ दलाला हैं हाँ आप कह सकते हैं कि हमारे पास नहीं आप वो लग बात है आप लोगों के पास आप शियम मजभ़ब के अंदर आ कर ये मजहब में ही कहते हैं कि इनके पास नस नहीं है तो ये बात गलत है आपका मैं आपको अजारों नसूस दिखा देता हूँ ये किताब किताब इस्बात अलहुदाद बिन नसूस वलमौज़ाद तालीफ उ शेखिन अलहुर रामली रहमत ल्लाहि अले यहां पर जिल्द नंबर दो में मुलाइज़ा फरमाईए जुज़ इस्थानी में नसूस है अलनसूस अलाम्मत अले अइमत इतना अशर अले इससलम वखिलाफत है ये उसका फैरस है जिल्द नंबर दो में सफ़वा नंबर तीन से शुरू होता है एक फसल दूस ये ले वार बारा अममों के खिलाफत पे नसूस ये मुख्तलिफ फसूल है यह 18 फसल, 19 फसल, 20 फसल मinois बशल si जो फसल है 133 पे पर शुरू होता है 137 पर इसका खात्म है चलता जासा है, चलता जासा है चलता जासा है कि भी एक सफ़े में एक हदीश है तो बहुत ज्यादा अहादीश है अच्छा फिर बाब अतासिय फिर जिक्र जुम्लते मिना अखबार फिन नुसूस अले अलाइमत इतने अशर मैं तरीक आम्मह व कुतुबहम मुटमिदा मुखालिफीन के तरीक से बाराएम मुटम पे नस यह सफ़ा नमर 260 पे शुरू होता है फसल अवल फसल थानी फसल थालिस फसल राब है यह सफ़ा नमर 301 आगया भई उसके बात चलता जाता है सफ़ा नमर 302 में फसल नमर 42 है अच्छा यह नसूस हैं मुखालिफीन के कुतुब से अब जिल्द नमर 3 पे आ जाते है इसबात अलहुदाद बिन नसूस वल्मॉजिज़ात अल्जुस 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 थालिस यह कहते हैं नस नहीं है और यह नस खबर वाहिए भई अगर इतने ज्यादा नसूस हैं यह और मुखालिफीन के कुतुब से यह कहता है पर कहता है कि नहीं यह तो अखबार वाहिए और वो पता ही नहीं चलता कि इनकी इमामत कहा से पता चले अच्छा यह यहां से अमीर अल्मॉमनीन अल्याद सिर्फ उनके इमामत पे दलाइल फसल अवल सफ़ नम्बर तीन से शुरू होता है अच्छा सफ़ नम्बर दो सौला में यह खत्म हो जाता है फी दिक्र जुम्लत मिमा वरदा फिन नस अला अला अलीन आशम मिन तुरकिल आमा सफ़ नम्बर दो सौला में अमीर अल्मॉमनीन अल्याद से शुरू होता है और वो भी बहुत सारे सफ़ाद पर है उनके मौजिजाद के उनके अमामत पर दलालत करता है अच्छा फिर आते हैं जिल नम्बर चार में इसबात अल्हुदात बिन नसूस मौजिजाद जिल नम्बर चार यहां पर फैरस को देखिए सफ़ा नम्बर पांच में अनुसूस distant आम्मर अला इमामत الحसन आइशन अलियुलिजजाद भारा अमामों के नसूस के आलावा जो अमामत करता है अमाम हसन आलियु Gibson के नसूस पर यह सफ़ा नम्बर तीन से पان्च से शवयू होता है صفحہ نمبر 18 में امام حسین علیہ السلام کے मوجезات اور صفحہ نمبر 32 पे जाके खत्म होता है पिर امام حسین علیہ السلام के नसूस पिर امام حسین علیہ السلام के मوجезات पिर امام علी بن الحसین इसी तरह बहर एक امام के आते जाते हैं उनके नसूस आखिर में मوجेज़ात इमाम अलियनलहादी دسویں امام کا صفحہ نمبر 490 पर जब जिल नमبر पांच में जाते हैं जिल नमبر पांच में यहां पर मुलाइज़ा फरमाए अन्नुसा अला इमामत इमामि लिए अलिह सकरी लिए आलिह सलाम मौजिज़ात ये गरवे इमाम के नसूस और मौजिज़ात वो यह फर्माते हैं कि अिशू के पास नस्त नही है अच्छा आपका कहना कि गुरान मज्जीद में आहिमाई ताहरीन आहिम फ्रेसाम के नाम नहीं है वही जब हम ने कहा दिया ना कि आप किसी सहाभी का कौल लेका है कि यह तक कौन कामिल है कुरान को किस ने अहल बाई ताहम सम्सक्राइम के तुश्मनों ने जमा किया है तो आप समझते हैं कि वह वह जब परिगंबर बिस्तर बीमारी में हैं वो उनके सामने वो कहते हैं किलम खागस लेका और मैं उस्याद लिख दूँ वो कहते हैं परिगंबर आपने खुद अभी हुजर का आपने तर्जमा ने किया ना अभी आप खुद कर रहे हैं हुजर का आपने तर्जमा ने किया वो अब्दुल्ला इबन अलहसन के लिए आपने का ये बत्तमीजी है मैं इसे तर्जमा नी करता आप मुधब आदमी है आप बुखारी में देखे कि सहाबा ने काता नी काता लवज हुजर का इस्तेमाद नभी स्वालों अल्यूजर के लिए और जिन्हों नभी के हयात में उनके गर में उनके सामने लवज हुजर जिसको आप ने अरबी से अर्दू में तर्जमा नी किया का कि बत्तमीजी है अब्दल्ला इबन अल्हसन के लिए वही बुखारी में मुझूद है कि सहाबा ने उनसे का था ये सहाबा जिन्हों ने ये किया ता पैगंबर के लिए ये अब उनसे अमीद रखते है ये बई एगर आएमा अले लिए साम के नाम होते है तो ये वूंध लिखते है उसको आने दे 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 है और अर पिर इन्हों ने उन्हों ने एकिट जम्र ऑख़दि नहों ने खुद आहतिराफ किया कि ये इनों ने नहीं कहा कि गुरान कामल है उन्हों ने खुद कहा कि कुरान साथ वर्जन है उन में से छे वर्जन गाइब हो चुके है बबाजी बग्या चे वर्जन लेका हम नाम भी दिखाएंगा आपको इमाम जाफर सादिक अलिए सलाथ वस्सलाम जब मनसूर ने मदिने पे चड़ाई की अपने बतीजे को फाउच के साथ बेजा और उसने जाइदियों का कला कमा किया मुहमद इबन अब्दिल्ला अब्न अलिए हसन को कतल किया और मदिने से बहुत सारे हाशिमियों को वो लेके गए थे बगदाद जंजीरों में बांध कर तो इमाम जाफर सादिक अलिए सलाथ वस्साम मुहमद इबन अब्दिल्ला अब्न अलिए हसन यहने जूटे इमाम के मसीबत में वो नहीं आयते कि उन्होंने कहा हो कि वो इसलिए आयते कि बहुत सारे बेगुनाल लोग बनी हाशिम से बनी फातिमा से वो उनी के फितने के वज़े से मनसूर ने उनको गरिफतार किया था और जंजीर में डाल के बगदाल ले वो इसलिए आयते हदीस आपने पढ़ी है वो अब्दिल्ला अब्दिल्ला अलिए हसन के महबत में नहीं था वो उनके महबत में था जी सर्व टाइम जी किमला आपका टाइम खतंगा आप सवाल क्वेशन आंसर करते हैं क्वेशन आंसर करें ना भी जी क्वेशन आंसर का सेशन रख लेते हैं जी कितने मिनट का राखलें जी वह एक सवाल कर रहा है मैं जवाब दूंगा तर फिर वे मैं में सवाल करोंगा अगर अनके पास सवाल यही थी कि अब आप उसको वाइंड अप करें कोई बात नहीं आखरी तफसरा हसन अजयारी साथ भी कल वे मुझे असल में थकावट काफी ज़्यदा होगी है क्योंकि दिन भी हमारी जाइब कोई नहीं है अच्छा इसमें इन्होंने ना डाक्टर जबायर साथ ने एक हदीशे ये बड़ी पेश्ट करते हैं असलनला यारी साथ जो ना गदीर कुम की जो बात है और ये बड़ी इसके आप उपर डाक्टर साथ ने रिखाया कि ये हमारे निजदीग ये बहुत बेर नहीं है तो सर ये अगर आपके पास अभी है या किसी वकत इसके उपर बताईएगा मैं आप अगर ना हो तो मैंन से पूछ लूँगा कि ये कहा है जोफ है या क्या उसकी सनद है ये बड़ी एहम है ये इनकी ये नस्प पेश कर देए ये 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 इनका कहना है कि जो अल्ला का कुरान है उसके बाद जो नबी करीम से लिखादात हैं वो भी वमाया यहन टिकवानिल हवा इल्ला वहियू यूहा ये प्यारे नबी जो बात कहते हैं या अगर वो साबत हो ज मतवातर हो तो उसमें भी एहल हदीरिस आइमा रजाल या जो भी महद्दिसीन उनके नजदीक जो मतवातरात में भी कुछ रावियों की ना कुई उसमें कुछ तादाद है उसमें कुछ इतफाक है तो वो ज्यादा है कुछ है उसको ग्यारा से ज्यादा अबाव कहते हैं य वो ज्यादा कुटब में शामल हो तो उसका करते हैं यह बारा कुटब में आ गई वो हम मतवातर उसको समझते हैं कि एक ही जमाने में कोई पंदरह या बीस लोगों उसकी बात कार रहे हो या मुक्तलिक असनाद के साथ पेश हो तो ठीक है जनाब डक्टर साब आप कुछ ऐसे स्पेसिफिक स्वार रखें अलायारी साथ से कोई कोई इनके मजब और मसलग के बारे में जो आपका मुतालिया है तो फिर मेरा तो हासल यही था मतलब एक पासूर था हासल यही था बारल मुझे अच्छा भी नहीं लगता कि हम बार बार एक चीज को रिपीट करें मेरा दफ़ा एक बात कर दी यहार काफी है तो मतलब मुझे यही लगता है मुझे यही लगता है कि इमामत के बारे में जो दलाइल है वो कतियो स्भूत यह कतियो दलाला नहीं है ठीक है दलाइल है वो बार ठीक है रहे हैं मैंने यह भी नहीं कहा कि इनके पास नस नहीं है यह न समझ में भी आती है ऑकि अगर वो ये उसको कह रहे हैं कि Jaam PA. पढ़ लेके बैठ जाओ की यह वो में और उसको पढ़ लें लोग सुन रहे हैं वह अश़ाफी उसका तरजमा मुझुद है उसको निकाले पढ़ें उसको बगाएदा गिने शुमार करें कि वह अलामा साब भी क को पहुँचती है कि नहीं पहुँचती मुझे तो नहीं लगता है कि वह रोएत Swe국 को मुझे तो पूंचता है कि मताइन इमाम की बारे में नस्बंड रहे हैं उसके नाम के साथ है है एक है इमामत की रवायते थे कि वो तो हमने कहा कि इमामत का कांसेप्ट, नभूबत का कांसेप्ट, कुरान भी भना पड़ा है हम मतायन इमामत की बार रहे हैं, भर मतायन इमामत की बारे में तो इक्तलाफ ही इतना ज्यादा है, इतना ज्यादा इक्तलाफ है तो फ्तिलाफी रवायतें जो है न वो इतनी ज्यदा कैसे हो सकती थी अगर मतलब ये मतबाते दर्जे में ये चीश साबित हो रही थी, तो ये ये प्लासिबल ही नहीं था, मुम्किन ही नहीं था, हाँ, अगर ये बात कही जाए कि कुछ रवायतें मुझूद हैं, जिसमें मत अइसासी अकीदे में हुज़त होती है तो वो फिर उनका एक असूली मौकिफ है तीज़ वो अपना मौकिफ ले है वो अपने मत्रब की तरफ से रख सकते हैं बियान कर सकते हैं इसमें कोई हरिजब बात नहीं है मुझे एक सवाल इजाज़त देंगे लामा साब सवाल ये है देखें डाक्र साब सही मसलिम में हदीश है मुलाइज़ फरमाएए मेरे मुहतरम नाजरीन ये सही मसलिम में मैं बहुत इखिसार के साथ सवाल करूंगा हदीश ये जो मर जाए और उसके गरदन पर किसी की बायात नहीं है वो जाहिलियत की मौत मरता है मुसनाद अछमद में जिल्द नंबर 28 सफ़ा नंबर 28 में आलर सुलूल्लह सल्लाओ आले वाले मन मात बगईर इमाम मात मीत तन जाहिलिया जो बगईर इमाम के मरता है वो जाहिलियत की मौत मरता है किताब सुना अच्छा ये और में इसके असनाद बहुत ज्यादा है मैं उसको ज्यादा तूल नहीं देता ये इमाम कौन है जो अगर उसको आप न माने उसकी बएख और आन से तो बैयत नहीं होती न तो इस हदीस का मिस्दाक उस इमाम का मिस्दाक कि अगर उसकी बैयत आपकी गर्दन पे ना हो वो यजीद को समझ रहता तो अब्दल्ला इबन अमर ने जो भी नकल किया है इस हदीस को शखस फर्द के लिए नकल किया है इमाम से मुराद फर्द है इमाम से मुराद कुरान मजीद निया ये इस से मुराद कौन है ऐसे खुलफा जिन्होंने काब़ जलाया मुलाइज़ा फर्माइए आप आहल हदीथ हैं ये किताब मजमूएत फतावाल बन तैमिया है जुस्ए थालिथ आपके फरके का बहुत बड़ आलम है सफ़ा नमबर 254 में वो फर्माते हैं मदिनावालों ने यजीद साहब के बड़ को नक्स किया और उसके खिलाफ खुरूच किया तो उसने फौज बेजा उसको हुक्म दिया कि तीन दिन मदिना आपके लिए जाइज है मुबाह है आप जो हम अमर्जी करें फसार फी असकरहु फी मदिना यक फलाफन यक्तुलून वयनहबून वयफ्तदून लफुरूच अलम हर्मा ये अलफाज बड़े एहम है कि यजीद के फाउज और किसका कॉल है कोई शी आलम नही है अबन तेमिया शेख अलम इसके अक्वाल को हदीस की तरह हुज़त मानते है मैंने बारहाद देखा है अच्छा इसके हर बात को मानते है ये इसका इक्रार है कि यजीद के फाउज जब मदिना आये तीन दन तक वो गतल करते थे लूट मार करते थे और यफ्तदून अल्फरूज अल्मुहर्मा और लड़कियों के साथ बिलजबर जिना करते थे रेप करते थे अच्छा ये किताब फत्हुलबारी है इबन हजर असकलानी साहब की जिद नमबर कौन सी है नौ इस किताब में मुलाइज़ा फर्माईए हदीस नमबर 4666 के जहल में फर्माते है के ये न मात मौावया इम्तना अल्बैट यजीद अचा यजीद न क्या क्या मुस्लिम इबन अकुबा को मदिना बेजा वाके हर्रा हुआ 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 ह नियुम तब नसब अलमजानी काला अलकबा वरमू हत्या बिन्नार फ़ितरक जिदार अलबाइट इन्होंने सना 64 में मक्के पे हमला किया है काब़ शरीफ को क्या मारा है मनजिनिक से मारा है और काब़ शरीफ को जला दिया है अच्छा इसके इलावा मैं मुहतरम नाजिन क्या जमाएत मخालिफीन का आवाम से पूछता हूँ अलमा से पूछता हूँ वो फर्द कोन है जिसके बैयत अगर आपके गरदन पर है तो आप मुस्लमान मरते है अभी और अगर रोजकी बैयत आपके गरदन पर नहीं है तो आप जाहिलियत की मौत मरते हैं ये किताब तारीख अब्रह्मान सूयोती की, यहां पे एक खलीफा है, उसका नाम, अलुलीद इबन यजीद अबन अब्दलमल्क है, उसके मुतलिक फरमाते हैं, अखलीफतु फासिक था उकान फासिक निए शुरीबं दिल्गामर, फासिक था और बहुत शराब पिता था, मुंतहिकन हुरुमात Allah के हुरुमात को पामाल करने वाला खलीफा अराद अलहज लियाश्रिबा फव्क जहरिलकाबब और इस कमीने के ये हालत थी इसके कुफर का कि इसने का मैं हज जाता हूँ हज किस ले जाओंगा हज काबब शरीफ के चत पर बैठके मैं शराब प्योंगा लेकन ये मर गया जाओंगा पहूंचने से पहले इरादा यहीं था इह कौन है ये उस्मान इब्राफ़ान का पोता है ये वलीद इपन यूजि इजएद आब आबडिलमलिक इबन मर्वान ये मर्वान इबलकम का पोता है और मा की जानब से अब अस्मान कप होता है मैं काबा में हज किसे ले जा है काबा शरीफ के चत पे जा के मैं शराब पी लूँ लोगों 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 ने जब इसकी सपोर्ट चोड़ दिया तो उसने का क्यों हमारे सपोर्ट नहीं करते सपोर्ट कियु नहीं करते तो में तुम N stitches बहुत देता हूं、 उसने का लोगों ने किया कि हम आपकी सपोर्ट इसलिए नहीं करते है कि शराब तू पीता है किसी हराम के सेटू हूं नहीं डरता और तू अपने सोतatri माउं के साथ यानि अपनी मा के साथ, महारिम के साथ जिनातू करता है और जब इसको गतल किया गया, इसके सर्भ हो, इसके बाई के पास लाए है लोगों इसके बाई ने कहा अश्हदु अन्नहु कान श्रूबन लिल्खमर माजिनन फासिकन वलकद रावदनी अला नफसे उसके बाई ने शहादत दिये, उसके बाई बाई बाद में खलीफा बना उसके बाद कहा के मैं शहादत देता हूँ कि ये शराबी था, ये फासिक था और इसने मेरे मुझे भी रेप करने की कोशिश किये बलके रावद है नहीं और मुझे भी रेव ये होमोसेक्शुल भी था महारिम के साथ जिना भी बारहाल मेरे बाई आप बात आप यह से से यह है कि रसूल अल्लाव ने फर्माए कि जो मरे उसके अगर अमाम नहीं यह वो जाहिलियत की मौत मरता है अच्छा मैं बस खत्म है जाहिलियत की मौत यह इमाम कौन है कि इसलाम का दारुमदार उसकी ताइट उसकी मारिफत पर है अगर आप कहते हैं जाहरी खुलफा तो जाहरी खुलफा आपकी यह है करदार यह है जिनाब देखो किरदार यह कि इन पे लानत ना करना ऐसे लोग जो काबश शरीफ कुछ इन पे लानत इनके लानत ना करना खुदी बड़ी गुना है क्या आप कहते हैं यह यह कहते हैं कि वो हैं जो नभी जैसे मासूम है वो कौन है यह कौन है और अभी आपका इमाम कौन है इस स्वाल के जवाब दे दें कि अगर आपने उसकी बैयत आपके गर्दन पे नहीं उसके मारिफत नहीं है तो आप जाहिएत के महुत मरेंगे बिस्मिल्लाइ बिस्मिल्लाइ रहा है ठीके एक तो हसन अलाई यारी साब ने ये बास उठाई कि इमाम जिसकी बैत का कलादा जो है वो लाजम होना चाहिए देखे हम पहली वादे कर चुके हैं कि वो इमाम इहले बैत में से हो वो खुलफा राशिदीन में से हो जो भी मुसल्मानों का इमाम इवन के इमाम मुतखलिब जो धक्य से इमाम बच जाए तो स्यासी इंतिशार से बचने के लिए मुसल्मानों में बहामी कतल उ घारत से बचने के लिए तो जरूरी है कि जो भी स्यासी इतिवार से आपका इमाम मुकरर हो जाए इवन कि हम उसमें छोड़ दें कि हम बनु मया में बनु अबास में हम आजकल के दोर की बात कर रहा हैं, आजकल के घुलके जो हमारे इमाम है, क्या हम उनके खिलाब खुरूज के काईल हैं, या हम उनकी, activitory की यूपर राजी हैं, या हम ये सारे कारनामों की आपर मतलब खुशी के शादियाने बजा रहे हैं, नहीं, आज بھی ہم یہی بات کرتے ہیں اور ہم قیامت تک یہی بات کریں گے آپ صرف ایک سو سال تک کیوں رہتے ہیں آپ چودہ صدیوں کا تذکرہ کیوں نہیں کرتے چودہ صدیوں میں جو ہے وہ مختلف جو بھی مسلمانوں کے حکمران رہے ہیں تو ان سب میں آج بھی ہمارا وہی narrative ہے آج بھی ہمارا وہی بیانی ہے ہم خروج کے قائل نہیں ہے ہم قتل و غارت کے قائل نہیں ہے ہم طالبہ organization کے قائل نہیں ہے اگرچہ ہم آئمہ سے اختلاف رکھ سکتے ہیں ان کو क्रिटिसाइज कर सकते हैं, इमाम से मुराद, मतलब वह वह बहला इमाम नहीं है, हमारे नजदी के इमाम से मुराद, यहां पे पुलिटिकल लीडर है, वो जो मुसल्मानों का हुकमरान है, जो वाजिब बलन नास है, मुसल्मान उनका इंतिखाब करेंगे, धरी बात है, वो तो बात ठीक है, इसी तरह से जो है, हजरत अबुबबकर, हजरत अमार, हजरत अस्मान, हरत एली रजी रजी आनुम से इखतिलाफ किये गए फुकहान इखतिलाफात की, हमारे हां सहाभा का बहुत इतराम है लाजिम थी लेकिन उनको कोई मतलब मासूम नहीं समझता कोई भी इनemuहासूम नहीं समझता अब बात उसमें बाद में आ जाती है तो वह हमने कहा कि वह सारी बात हमने واضح کر دی ہے اہل سنت کا اس میں موقف واضح ہے میرے خیال میں اس میں کوئی ایسی مشکل تو نہیں ہے کہ امام اگر کوئی متغلب ہے کوئی فادسک و فاجر ہے جیسے آج کل بہت سارے ہیں آپ کو بھی میں نے مجھے نہیں پتا آپ کا کیا ہے آپ خود ہی اپنا موقف واضح کریں گے کہ آپ کو خمینی صاحب کی اوپر بھی کافی اترازات تھے ٹھیک ہے ہو جاتا ہے بھر ٹھیک ہے اب آپ کیا کریں اب لوگوں کو آپ اٹھانا شروع کر دیں کہ ان کے خلاف آپ بغاوت کریں تو اصل میں ہم نے یہ بات کہی ہے کہ وہ جو امامت ہے وہ جو خلافت ہے خلیفہ جو ہے وہ جو امام ہے وہ فادسک و فاجر بھی ہو سکتا ہے اور وہ آدل بھی ہو سکتا ہے مسئلہ تو یہ ہے نا دیکھیں بات یہ ہے آپ نے اس کو کہا کہ جی وہ آدل ہونا چاہیے ٹھیک ہے یہ بات آئیڈیل ہے کہ وہ آدل ہونا چاہیے لیکن ایک بندہ آ گیا آ گیا تو اب آپ کیا کریں گے انتشار پیدا کریں گے یا آپ اس کو لے کے چلیں گے تو ہم یہ کہتے ہیں کہ انتشار پیدا نہ کریں آپ اس کو لے کے چلیں مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے وہ سارے جو آدل بنا دی وہ سارے کتاب بھی ہیں ٹھیک ہے جو آخری امام بھی ہیں وہ بھی ساڑھے گیارہ سو سال سے غائب ہیں مقصد ان کا یہ تھا کہ وہ آ کے عدل قائم کریں گے مسئلہ یہ ہے کہ میرا مسئلہ تو حل نہیں نہ ہوتا وہ گیارہ آئمہ دیکھیں حیرت علی رضی اللہ عنہ کے بعد کس کے پاس جو ہے وہ سلطنت اور حکومت رہی ہے امامت کا سب سے بڑا مقصد یہ تھا ظلم کا خاتمہ اور عدل کا نفاذ کسی ایک امام نے نہیں کیا حرات حسین عزی اللہ عنہ کے امامت ملی انہوں نے جو ہے وہ حرات امیر معاویہ کو خود ہی حوالے کرتی رضی اللہ عنہ پھر اس کے بعد حرات حسین عزی اللہ عنہ تو ویسی شہید ہو گیا اور اس کے بعد تو یہ ساری ہی پسے پڑھدہ چلے گیا اپنا درس و تبریس میں عیمہ اہلِ بیعت چلے گئے اور اس کے بعد تو اب ساڑھے گیارہ سو سال سے صرف انتظار ہو رہا اور پتہ نہیں اگلے ساڑھے گیارہ سو سال تک انتظار ہی رہے گا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے مسائل تو حل نہیں ہوئی ہے نا یا تو اہلِ تشیعہ کے نظریہ امامت نے ہمارے مسائل حل کر دی کہ آپ تو فاجر کے امام بنائے بیٹھے ہیں امامت کا جو مقصد تھا تو امامت نے ہمیں فائدہ کیا دی اب یہ روایتیں ہم اصولِ کافی میں پڑھ لیں کہ وہ عدل سے بھر دے گا وہ ظلم کو خاتم کر دے گا وہ آپ کے قرضیں ادا کر دے گا وہ یہ کر دے گا وہ کہاں بھئی ہو تو کچھ بھی نہیں رہا وہ آپ کو حلال حرام بتائے گا وہ بھی نہیں بتا رہا مسئلہ یہ کہ وہ آپ کو جہاں اللہ کی صحیح بات بتائے گا کوئی ایسا ہونا چاہیے چلے ہونا چاہیے جو قرآن کی صحیح تشریح کرے وہ معصوم ہونا چاہیے اب وہ ہے ہی نہیں ساڑھے گیارہ سو سال سے وہ ہے ہی نہیں تو اب میری رہنمائی کون کرے گا میری رہنمائی کے لیے تو شیعہ علماء ہیں جب شیعہ علماء ہیں تو میرے لیے کیا سنی علماء برے ہیں ٹھیک ہے تو مسئلہ یہ ہے کہ اب امامت آپ دیکھیں وہ صرف میرے خیال میں کتابی بات رہ گی پریکٹیکل بات نہیں ہے یہ وہی بات ہے کہ اسلام کا جو ہے نظام میں بہت عادلانہ ہے لیکن کیا کتابوں میں ہیں ہم اس کے مطابق کوئی ریاست نہیں دکھا سکتے تو امامت کا تصور بہت خوبصورت ہے لیکن کیا ہے کتابی تصور ہے ٹھیک ہے ہاں بالفعل کہاں پر ہے امام کہاں پر ہے جن سے جا کے میں رہنمائی لوں جن سے میں حلال و حرام معلوم کروں جو مجھے بتائیں کہ یہ اللہ کی طرف سے یہ یتینی بات ہے وہ ساڑھے گیارہ سوال سے جو عدل کا نظام نافذ کریں دیکھیں ساری دنیا خود ہی ہمیں کے اوپر ٹوٹ پڑے گی مجھے بتائیں ہمیں کیا ضرورت ہے اختلاف کرنے کی ایک چیز ہے ہی نہیں تو اب اس کے لیے ایک زور لگایا جا رہا ہے زور لگایا جا رہا ہے ساڑھے گیارہ سو سال سے کوئی چیز ہے ہی نہیں موجود ہی نہیں ہے کوئی اگزسٹ ہی نہیں کر رہی تو لوگ کیسے مانیں گے مجھے بتائیں لوگ نہیں مان سکتے اب اتنا اوٹ آف دا باکس جا کے آپ کیسے لوگوں کو جو ہے وہ سمجھا سکتے ہیں صرف جو ہے وہ منطق کے زور پر منطق کے زور پر یا علم کلام کے زور پر چیزیں ثابت نہیں ہوتی یا چیزوں کو صرف خوبصورت بنا دینے سے یا خوبصورت ثابت کر دینے سے وہ ثابت نہیں ہو سکتی اصل میں آپ کو ایکچولی دکھانا پڑتا ہے مولانا عبیداللہ سندھی جب گئے یہاں سے نکل کے وہ رشیہ میں اس وقت انقلاب آیا تھا تو انہوں نے کہا کہ جی آپ تو ویسی جو ہے وہ انقلاب کی تلاش میں ایک نیا نظام آپ یہاں نافذ کرنا جا رہے ہیں ہمارا اسلام کا نظام لے لیں تو انہوں نے سارا سنا انہوں نے کہا بہت اچھا نظام ہے آپ کا ماشاءاللہ لیکن بتائیں ہے کہاں دنیا میں تو مقصد یہ ہے کہ امامت چلیں مان لیا ہے بہت اچھا کانسیپٹ آپ نے پیش کر دیا ٹھیک ہے کوئی ایسا ساری آپ کی لاجک مند کہاں ہے امام کہاں ہے جن کے پیچھے میں چلوں جن کو میں فالو کروں صرف میں نے اگر وہ چند روایتیں مان کے پھر وہیں بیٹھ جانا ہے وہ فاسق و فاجر آپ کی یہاں بھی اس وقت امام بانے بیٹھے ہیں سیدھی سی بات ہے مالب اس وقت آپ کے بھی امام کون ہے آپ کی سٹیٹس کے مطلب کون فیصلے کر رہے ہیں وہاں پہ آپ کے قاضی کون ہے وہاں پہ آپ کے وہ کون ہے زیادہ زیادہ آپ روایتیں لے آتے ہیں روایتوں میں اتنا اختلاف ہے پہلی بات تو یہ ہے آپ فقی کتابیں اٹھا کے دیکھ لیں امام کی روایتوں میں اتنا اختلاف ہے وہ اختلاف ہی نہیں آل ہوتا مسئلہ یہ ہے کہ وہ اختلاف حیل کر لیں تو آپ کے شیعہ علماء کے انٹرپرٹیشن کے اتنے اختلافات ہیں یہ اخباری ہیں پہلے اصولی اختلافات شروع ہو جاتے ہیں یہ اخباری ہیں یہ پہلانے اصولی ہیں پھر اس کے بعد ان میں آپس میں اتنے اختلافات ہیں ٹھیک ہے تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ نصور بھی جو آپ پکڑ کے بیٹھے ہیں امام کی نصور ان میں بھی کون سا اتفاق پیدا ہو گیا مسئلہ حل کہاں ہوا ہے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اس کو ایسے لے کے جاتے ہیں جیسے ہم نے تو سارا مسئلہ حل کر دیا ہوا ہے یہ پتہ نہیں ماننے کی طرف نہیں آ رہے نہیں اتنا بھی سیدھا نہیں ہے حسن علیہ عزی صاحب اس کو تھوڑا سا سمجھیں تھوڑا سا غور کریں اتنا بھی سیدھا مسئلہ نہیں ہے آپ لوگوں کا بھی کہ آپ اسے کہیں کہ یہ اگلے کو سمجھ کیوں نہیں آ رہی بہت سے مسائل ہیں دیکھیں میں اجازت دیں گے مجھے جواب دینے کا بسم اللہ الرحمن الرحیم دیکھیں میرے محترم ناظرین ہمارے شیعوں کا عقیدہ اس مسئلے میں بڑا واضح ہے دیکھیں خلیفہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ خود کہتے ہیں خلیفہ الرسول میں نے ان سے خدمت میں عرض کیا تھا خلیفہ کا مطلب کیا ہے یہ مضاف اس کا مضاف ان علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جانش نہیں اور یہ صرف ایک پولیٹیکل لیڈر نہیں ہے یہ مذہبی لیڈر بھی ہے روحانی لیڈر بھی ہے ان کے خلفاء سب مذہبی روحانی لیڈر تھے اگر آپ پہ اس کی بیعت نہیں ہے تو آپ جاہلیت کی موت مریں گے انہوں نے کہا دیکھیں یہ جو اعتراض کرتے ہیں کہ ان کا امام عادل کہاں ہے وہ عادل نہیں پہلا تھا تو انہوں نے قرآن نہیں پڑھے بسم اللہ الرحمن الرحیم لقد ارسلنا رسولنا بالبیناتی وانزلنا معہم الكتاب والمیزان ہم نے اپنے رسول کو بینات کے ساتھ واضح دلائل کے ساتھ موجزات کے ساتھ بیجائے ان کے ساتھ کتاب کو بھی بیجائے اور میزان کو بھی بیجائے شریعت کو بھی بیجائے تاکہ لوگوں میں کیا کریں وہ انصاف کریں اگر آپ کہتے ہیں کہ شیعہ امام نے انصاف نہیں کرایا تو آپ کے ایک لاکھ چوبیس ہزارہ انبیاء نے کہا انصاف کرائے ٹھیک ہے نا انصاف تب کریں گے جب لوگ تعاد کریں گے جب لوگ نصرت کریں گے جب مسلمان مانتے ہی نہیں ہیں جن کو اللہ نے خلیفہ بنایا ہے جن کو اللہ نے حج ان کو تو نہیں مانتے ہیں خلافت کس کی قبول ابھی میں نے دکھایا ہے نا بھائی ابھی یہ حضرت خود خود یہ ان کے جو فرقے والے ہیں یزید اور معاویہ ابھی جس نے کعبہ جلایا ہے ان کے اپنی کتابوں میں موجود ہیں اسی دفاع کریں گے یہ اچھا آدمی تھا رضی اللہ عنہ اور ان کا ایک خلیفہ کون تھا میں نے بھی دکھا دیا اس کا ولیہ اہتا بھائی اپنا بھائی اس کا ولیہ اس کو اس نے ریپ کیا ہے وہ اپنے بھائی کو جو رہے ہیں اپنے ماں کو جو ریپ کرتا تھا جو کعبہ شریف کے قچت پہ ان کے اپنے کتابوں سے میں نے دکھا ہے نا یا ایسا شخص یہ شخص وہ خلفہ ہیں پیغمبر کا مقصود یہ تھا میرے بعد ایسے خلفہ ہیں ان خلفہ کی بیعت اگر آپ نہ کریں یہ کوئی ان کی جاہلیت کے موت مریں گے آپ اسلام پہ نہیں مریں گے یا ایسے خلفہ ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسا معصوم ہیں بات واضح ہے یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے جوٹی نہیں ہے وہ متواتر ہے شیعہ نبی روایت کے مخالفین نے بھی روایت کیا کہ اگر آپ مریں امام کی بیعت نہیں ہے آپ کے پاس آپ جاہلیت کی موت مرتے ہیں تو ایسا امام ہونا چاہیے ابھی دنیا میں ایسا امام ہے الحمدللہ رب العالمین اس کے قائل ہیں انہوں نے انصاف کیوں قائم نہیں کیا وہ اس لئے نہیں قائم کیا وہ نہیں کرنا چاہتے ہیں ان کا وجود نہیں ہے اسی لئے جیسے ایک لاکھ چوبیس آزار انبیاء نے انصاف قائم نہیں کیا میرے مزید سوال ہے لیکن ڈاکٹر صاحب تک گئے ہیں اگر ان کے پاس کوئی سوال ہے کوئی حکم ہے تمہیں جواب دینے کے لئے تیار نہیں میرے خیال میں کافی زیادہ بہن سوگی اگر اجازت دے دے تو اچھا ہے میرے مزید سوال ہے پھر کبھی وقت دے دیں ہمیں ڈاکٹر صاحب انشاءاللہ حسن اللہ یاری صاحب ایک سوال میں آپ کے لئے بھی تھا وہ تو میرے ذہن سے نکل گیا ہے ایک میں اپنے ممانے ایک سوال سی جناب ڈاکٹر صاحب کو آپ جانے دیں ڈاکٹر صاحب تک گئے ہیں ان صبح انہوں نے بار بار کہا ڈیوٹی پہ جا رہے ہیں ان کو جانے دیں پھر ہم مجھ سے سوال کر رہے ہیں اجازت سے پوچھنا ڈاکٹر صاحب اب ایک سوال کر لو شکریہ میں نے پڑا ہے کہ یہ سننا ہے علماء سے ہی کہ یہ جو ہم کہتے ہیں نا آپ نے جو فرمایا کہ بھئی یہ جو ہمارے خلفاء ہیں جو خلیفہ ہمارے خلفہ راشدین رضوان علیہ مجمعین آپ کی زمان سے میں سن کر مجھے تھوڑا تعجب ہوا ہے کہ آپ کہیں کہ یہ ہمیں ان کو یعنی نص سے نہیں مانتے یا ان کو سیاسی مانتے ہیں اور یعنی حاکم اور پھر ان سے اختلاف بھی کیا جا سکتا ہے تو جبکہ ہمارے پاس حدیث ہے کہ وہ جو پوری تو آپ کو آتی ہوگی اس میں جو نفذ ہے سنت الخلفاء الراشدین والمہدین ایک یہ اس کا اور دوسرا قرآن سے بقیادہ ہے یہاں علماء آتے ہیں وہ نص قرآنی نص پیش کرتے ہیں کہ جیسے آیت استخلاف یعنی خلافت وعد اللہ اللہ جی بن آمن وہ آیت پیش کرتے ہیں تو خیر یہ ایک بات سوال ہے کہ آپ ان کو صرف سیاسی سمجھتے ہیں وہ ان کو مذہبی بھی سمجھتے ہیں جو میں سمجھوں ہو سکتا ہے میں غلط ہوں دوسرا اس میں زمینہ نے ایک question ہے کہ جب ہم جو آج کے موضوع پر گفتگو ہے ہماری کے امامت کیا منصوص میں نلع ہے آپ نے بہت اچھے درائل دی اور بڑے واضح جتنا متعلق کیا تو وہ تو یہ عمام دیکھ لگی وہ ہے کہ امام مہدی کے بارے علیہ السلام کے بارے میں ہماری کتب میں اہل سنت پہل عدیس کے ہماری کتب میں موجود ہے آپ کو پتا ہے بس اشارہ ہی کر رہی ہے کہ وہ امامت کرائیں گے وہ ان کا ظہور ہوگا اور ان کے پیچھے ایک نبی جو رسول بھی ہیں وہ ان کے پیچھے نماز پڑھیں گے تو کیا سوال یہ فرہم کرتا ہوں کیا وہ حجت اللہ ہوں گے وہ نص ان کو ہم نص قطع استدلال کر سکتے ہیں وہ اللہ کی حجت ہوں گے وہ جانشین ہوں گے وہ اللہ رسول کے نبی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسی طرح وہی علوم وہی فیوز و برکات اور قرامات کے ساتھ ہم نے تفصیلی اپیسوٹ کیا ہے ہماری ابھی حالی میں آیا ایک آت مہینہ پہلے پہلے سنت کا جو کانسپٹ ہے ہماری روایتوں میں تو اس کے مطابق وہ حجت خداوندی نہیں ہے یا منسوس میں نندہ نہیں ہے ٹھیک ہے وہ انتخاب ہوگا لوگوں کا لوگوں کا انتخاب ہوگا واقعی یہ کہ ان کی حصیت ایک قراماتی ہوگی ان کے ہاتھ میں کچھ قرامات کا ظہور ہوگا اور واقعی ہے کہ ان کی مخالفت بھی ایسا نہیں ہے کہ جو آپ کو دائمی جہنمی بنا دیں ایسا نہیں وہ ہم نے تفصیلی پروگرام کر دیا میرے خال میں اس میں تفصیلی میں کیا ہے وہ خلف راشدین کے پارے فرما رہے ہیں آپ جو کہہ رہے ہیں کہ مہدی کا کیا کانسپٹ ہے تو ہمارے ہاں مہدی کا لفظ پہلی بات تو یہ ہے کہ صحیح روایتوں میں ہے ہی نہیں مہدی کا لفظ اچھا اچھا ہاں اس میں امیر کا لفظ آتا ہے یا امام کا لفظ آتا ہے ٹھیک ہے تو لیکن مہدی نام سے جو ہے نا مہدی نام سے جو روایتیں ہیں نا وہ روایتیں جو ہے وہ صحیح درجے کو نہیں پہنچتے یا ان کی اوپر کلام ہے یا ان کی صحت میں اختلاف ہے ہاں جو روایتیں اچھنٹک ہیں یعنی جن کی اوپر اختلاف نہیں ہے تو ان نے مہدی کا نام نہیں ہے تو ایک تو یہ ہوگا ہے دوسرا سر وہ جو خلفائے راشدین ہیں جن کو مہدیین کہتے ہیں اور ان کی سنتوں کو ان کی مطلب ہے کیا اتھنٹسٹی ہے ان دا ہمارے مقتبہ فکر میں دیکھیں اس میں روایت میں یہ بات ہے کہ اگر خلفائے راشدین کا اتفاق ہو جائے چاروں کا ٹھیک ہے جو ہماری انڈرسٹینڈنگ ہے نا اس پہ ہم نے اپیسوڈ کیا ہوگا اگر خلفائے راشدین چاروں کا کسی مسئلے پر اتفاق ہو تو اس سے خروج جو ہے یہ جائز نہیں ہاں لیکن اگر ان چاروں کا اپس میں اختلاف ہو کسی مسئلے میں تو پھر اس سے خروج جائز ہے اور وہ فقہہ نے کیا بھی ہے اے اچھا اچھا نہیں فقہہ نے خلفائے راشدین سے کیا ہے ابو بکر عمر عثمان علی آپ فقی کتابیں اٹھا کے دیکھیں فقہہ نے اختلاف کیا ہے اچھا اچھا جزاک اللہ خیر دی مجھے اجازت دیں گے میں ایک ارز کروں میں بھی ایک ارز کروں مجھے اجازت دیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم ملائزہ فرمائی عزیزو یہ کتاب فتح الباری بشرح سید بخاری جز زمبر سات یہاں پر یہ بخاری کی حدیث ہے یہ کہہ رہتے ہیں کہ امام مہدی علیہ السلام یہ تو ایسے ہی ہیں جس کے پیچھے ابن مریم نماز پڑھیں گے وہ جو اس کے پیچھے ابن مریم نماز پڑھیں گے اچھا وہ چھوڑیں اچھا اس کے بعد یہ بخاری کی حدیث ہے اس کے بعد وہ فرماتے ہیں قَدْ تَوَاتَرَتِ الْأَخْبَارِ بِأَنَّ الْمَهْدِيَ مِنْ هَذِي الْأُمَّ وَأَنَّ عِيْسَى يُسَلِّ خَلْفَهُ یہ حافظ ابن حجر صاحب کا فرمان یہ کہتا ہے کسی حدیث سیدی اسمین نے اَنَّ الْأَخْبَارَ مُتَوَاتِرَ اَنَّ الْمَهْدِيَ مِنْ هَذِي الْأُمَّ وَأَنَّ عِيْسَ بْنَ مَرْيَمَ يُسَلِّ خَلْفَهُ اور یہ کہ وہ اہل بیت اور وہ فاطمی ہیں اولاد فاطمی زہراز سلام اللہ علیہم یہ آپ کے کتب میں اس کا حدیث بڑے زیادہ ہیں ان کو خود شایدہ اب چلیں وہ موضوع سے باہر ہیں میں اس سے زیادہ بے عدبی نہیں کرنا چاہتے ہیں اللہ ان کو جزائے خیر دیں جزاک اللہ جی بہت شکریہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے زمان میں رکھے سلامت رکھے تو بہت اچھی گفتگو ہوئی ہے مجھے امید ہے کہ دیکھنے والے ناظرین بھی اس سے استفادہ کریں گے اور وہاں اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھا رستہ دکھے اور عدایت پر رکھے اور خاتمہ بلیمان ہو امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ پروگرام ہماری آج کیلئے نشست بہت پسند آئے گی بس ایک امپورٹن آنانسمنٹ میں نے کرنی ہے میں ان کے دعا کے بعد گفتگو نہیں کرنا چاہتا آنانسمنٹ یہ ہے میرے محترم ناظرین کہ جو ہمارے شیعہ بھائی ہیں غیر شیعہ بھائی ہیں پلیز اس چینل کے آپ سپورٹ کریں ہمیں آپ کے چینل آپ کے سپورٹ کی ضرورت ہے یہ اسٹیڈیو جو چلتا ہے یہ اس میں ہم تنخواہ دیتے ہیں اس میں ہم کرایا دیتے ہیں اس میں ہم بلز دیتے ہیں یہ بہت اس کے بہت مختلف یہاں پہ فیس ہوتے ہیں لائسنسز ہوتے ہیں اس کو چلانے کے لئے اور بہت زیادہ خرچے ہوتے ہیں تو یہ ہم اپنے جیب سے پورا کرنا پڑتا ہے کبھی قرضہ لینا پڑتا ہے اور یہ اچھی بات نہیں ہے اور مجھے بار بار کہنا پڑتا ہے اور آپ لوگ اثر ہی نہیں ہوتا کیوں پہ یا ما شاء اللہ ایسے ان کا سکن تھک ہے نا چمڑا ہمارے بائیوں کا اتنا موٹا ہے کہتا ہم سپورٹ کرتے ہیں سپورٹن کا کیا ہوتا ہے صرف چیٹ میں چیٹ میں یہ سپورٹ کرتے ہیں ما شاء اللہ اللہ یری اللہ یری اللہ محمد وآل محمد میں آپ کا خادم ہوں نارے حیدری اپنی جگہ پہ چیٹ پہ سپورٹ کرتے ہیں اس کی اتنی زیادہ ویلیو نہیں ہے ٹھیک ہے چیٹ آپ صرف خود ہی پڑتے ہو کامٹ آپ خود ہی کرتے ہو ہمارا سب سے امپورٹن جو آپ ہماری سپورٹ کر سکتے ہیں وہ فائننشل ہے کہ آپ اس چینل کو بند نہ ہونے دیں اور ہم پہ اتنا قرضے پہ قرضے ہم لیتے جائیں ہمیں بند کرنا پڑے یہ اسٹوڈیو یہ تم چاہتے ہو تم چاہتے ہو کہ ہم یہ بند کریں کیونکہ شیعوں نے سپورٹ نہیں کی یہ کہنا میں تو آپ پہ بہت کہتا ہوں لیکن اثر نہیں ہوتا ماشاءاللہ اثر نہیں ہوتا اور اگر کہہ دیں پھر وہ کہتا ہوں پھر تانے بھی دیتے ہیں کہ آپ نے کیوں بولا کیوں ہیسے لوگوں سے واسطہ پڑھا ہے اگر کہہ بھی دیں کہ آپ یہ سپورٹ کریں پلیس ہمارے وہ کہتے ہیں کیوں آپ نے بول ہم بولنے کی ضرورت ہم تو کرتے ہیں آپ بولنے کی ضرورتی کیا ہے ہم تو ویسے بھی کرتے ہیں کرتا ورتا کوئی نہیں ہے بھائی بہت ہی کم لوگ قلیل لوگ ہیں تو لذا کچھ خدا کا خوف کرو کچھ شرم کرو یہ چینل جو اس میں اہل بیت علیہ مسلم کے مذہب کا احیاء اور دفاع ہو رہا ہے اور مطالب حق کا بیان ہو رہا ہے اور لوگ ایمان کی طرف آ رہے ہیں جماعت مخالفین بیدار ہو رہے ہیں شیعہ کو اپنی مذہب کا قدر ہو رہی ہے پلیس اس کی سپورٹ کرو آپ اس چینل کو سپورٹ کریں گے یعنی آپ اہل بیت علیہ مسلم کی سپورٹ کر رہے ہیں امیر المؤمنین علیہ السلام کی ولایت کا سپورٹ کر رہے ہیں بارہ اہم علیہ مسلم کی امامت کا سپورٹ کر رہے ہیں اللہ کو جزائے خیر دیں سپورٹ کریں اللہم صل على محمد وعالی محمد خدا حافظ آپ سب کاش تینکیو سر آپ کا بہت بہت شکریہ